ए बुढ़े, ए, कल से तू भूलोक में तपस्या नहीं करेगा, यमलोक में करेगा। कहां है बे तू? तूने मेरी जिंदगी से खिलवाड़ किया है। ए, तू तो गया, मेरे हाथों से मरेगा तू। ए!
मुझे चीट करेगा क्या? सब मर्द ऐसे ही होते हैं, चीटर्स। I hate you.
इसका नाम सिद्धू है और ये है हासिनी। बचपन में हुए एक हादसे की वजह से ये लड़कियों से नफरत करता है और इसे लड़कों से नफरत है। अब इन दोनों के बीच में भी एक कहानी है जिसे जानने के लिए इनके ई ई ई कहानी को अ आ से शुरू करते हैं।
अबे देख उसे मार रहे हैं।
अरे हाँ यार, चल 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 चलते हैं, चल चल चल। ए अरे रुको रुको, अरे क्या सुबह सुबह इसके पीछे पड़ गए, क्या हो रहा है ये?
तो आ गए, हम लोग यही सोच रहे थे कि तुम अब तक आए नहीं। इसने क्या बोला हमको पता है?
क्या बोला?
इसने हमको भूत बुलाया।
क्या पता?
तुम्हें भूत बुलाया तो भूतों को बुरा मानना चाहिए, तुम क्यों बुरा मान रही हो?
ये क्या कह रहे हो तुम? तुम्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं आती? तुम्हें लड़कियों को रुलाने में इस तरह मजा आता है क्या?
लड़कियां कहाँ पर हैं? दिख नहीं रही। तुम्हारा ये अवतार देखकर कोई तुम्हें लड़कियां कहेगा क्या?
ये लेटेस्ट फैशन है, तुम्हें पता
हाँ, फैशन के बारे में हमें ट्यूशन देने की जरूरत नहीं है। राशन कार्ड की वाहियात फोटो की तरह तुम्हारे फेस का फैशन से कोई संबंध नहीं है। क्यों सही कहा भैया?
क्या बोला तूने?
क्या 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 पीछे पीछे आगे नहीं आने का।
सिद्धू, सिद्धू सिद्धू,
क्या सिद्धू सिद्धू? हाँ क्या? मैं जो बोल रहा हूँ वो सुनने का। चलो पीछे चलो। अबे तुम्हारी तो तो।
चल जल्दी निकल।
She's the beauty
With the brains, she can make you go insane. You ask why? 'Cause she is a super girl in the game. Right, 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 going high, high, high. I'm on a ride, going high. I'm feeling right, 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 going high, high, high. I'm on a ride, going high. Babe, I'm a super girl. Babe, I'm a super girl. Babe, I'm a super girl. Babe, I'm a super girl, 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 girl. Yeah, yeah, yeah. Super girl, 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 super, super, super girl, super girl, girl, girl. I'm a super, super girl.
कमाल कर दिया भाई, तुम तो भूत को कंट्रोल।
हमें छोड़ दे भाई, तुझे इस कॉलोनी में होना चाहिए था।
हाँ, इस कॉलोनी में ही होना चाहिए। ए, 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 तेरी तो अंधे क्या रे?
Wait, I'll show them.
अरे वो तो रिवर्स
रिवर्स मार रहा है, रुक जा, इसका बताता हूँ मैं।
लगता है कि हम रिवर्स से डर जाएंगे।
इधर आ, पीछे आ तू, आ।
अरे तू है कौन? इसे रोड समझ के रखा है या रनवे? ए, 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 कैसे भगाता है गाड़ी?
हाँ, ये तो लेडीज है भाई।
हाँ, लेडीज है। मेरी तो बचपन से ही इनसे दुश्मनी है। ए, गाड़ी से नीचे उतर।
What nonsense is this?
Nuisance तूने किया और नॉनसेंस हमें बोल रही है। अपनी आंखें सिर पे रख के चला रही थी, तो ये ड्राइविंग का सेंस है भी कि नहीं?
है क्या?
Mister, I have seven years of driving experience, okay?
हाँ, समझ में आ रहा है। कितने लोगों को ठोकने के बाद ऐसा एक्सपीरियंस आया होगा। इज्जत से हम सबको सॉरी बोल,
वरना मैं तुम्हें सॉरी कहूँ? No, never.
भाई ये हमसे पंगा ले रही है, इसकी हिम्मत तो देखो।
रुक जा, सॉरी नहीं बोलेगी।
How dare you? You idiot!
No, three idiots.
चल निकल, चल रे, सबक सिखा दिया
सॉरी नहीं बोलेगी।
अरे क्या हुआ? तुम्ही से कह रहा हूँ।
हाँ सुना, आ रही हूँ।
दादी, डोसा एक नंबर बनाया है।
कितना ठूसेगा, अब आसन कर ले।
<laughs> दादी, रोज शाम को मैं और मेरे दोस्त बहुत सारे आसन करते हैं, पता है क्या?
कहाँ पर?
जनता बार में, वहाँ हम सारे आसन करते हैं दादी।
अच्छा।
वज्रासन, शवासन, मदिरासन।
मुझे पता ही था, शाम होते ही तुम्हारे जनरेशन के सारे लड़के बार में बियर पिएंगे, सेलफोन और कंप्यूटर में घुसे रहेंगे। तुम पच्चीस के नहीं होते हो, लेकिन तुम्हारी कमर जो है बिना काम के कमरा बन जाती है।
ऑफिस के लिए लेट हो रहा है, जल्दी लेकर आओ।
हो गया जी।
बप्पा, साई बाबा, हे बजरंग बली, मैं आपका भक्त हूँ। हम सब बैचलर्स ही हैं ना, कोई भी लड़की मुझे आकर्षित ना कर पाए, इसका आपको ध्यान रखना है।
ए, भगवान में भी औरत मर्द का भेदभाव रखता है, पागल हो गया है। चल आजा खाना खा ले, बेवकूफ कहीं का।
माँ, ओलंपिक्स में अगर डोसे की प्रतियोगिता रखी जाए तो तुम्हें गोल्ड मेडल तो पक्का मिलेगा। जब तुम्हारे हाथ का डोसा खाता हूँ ना, तो ऐसा लगता है सारी ख्वाहिशें पूरी हो गई।
ओहो, ये स्कूटर भी मेरी बात नहीं मानती। एक तो अंदर वो सिद्धू और बाहर तू, दोनों मुझे परेशान करते हैं। जय माहेशमती, जय शिवगामी। अब भी शुरू नहीं हुई। जय कटप्पा। इसकी तो
ए कटप्पा, चल हट जा।
जब तक तेरा पांव इस पे ना पड़े ये शुरू ही नहीं होती।
हो गया शुरू।
तो सुबह सुबह क्यों गंदगी फैला रहा है पनौती कहीं का।
क्या, क्या रे सिद्धू, वो खटारा गाड़ी से रोज जूझता रहता है। अरे मेरी तरफ से एक छोटी सी कार खरीद ले। ओ तुझे तो ड्राइविंग आती नहीं है।
जैसे आपका बड़ी ड्राइविंग आती है, सुबह सुबह भैंस की तरह रोज धोते रहते हो आगे पीछे बस।
हाँ सही कहा, महीने में एक बार चल जाए काफी है।
आ, आ, वो कार के बारे में बात कर रहे हैं, वो वो वो, वो, वो उसके बारे में नहीं
मैं भी कार के बारे में ही बात कर रही हूँ। ड्राइविंग तो आती नहीं पर लाइसेंस चाहिए।
है। अंदर चल, तुझे बताता हूँ कि मुझे चलाना आता है कि नहीं। चलो।
Good morning all of you. हमारे एनके जी की बेटी बचपन में ही यू एस जाके वहीं पे हायर स्टडीज पूरी करके हाल ही में इंडिया वापस आई हैं। हमारे एनके जी की हेल्थ कंडीशन ठीक नहीं है, इसलिए कंपनी की नई सी ई ओ के तौर पर हासिनी जी को उन्होंने अपॉइंट किया है।
हम्म
वो देखिए, वो हमारे बीच आ गई हैं।
हाँ? अरे गए काम से। अबे यही हमारी सी ई ओ है।
Welcome ma'am.
My pleasure. Thanks everyone. I need your support to make Symbiosis Technologies as a number one in South India. I wish you all the best and uh, good luck. You and you, just get out.
uh? लेकिन madam।
Rao ji, इनके अकाउंट सेटल कर दीजिए।
Yes ma'am. Okay madam.
अरे बाप रे।
अबे आते इसने उन दोनों को निकाल दिया, नेक्स्ट हमारा नंबर है लगता है यार।
हाँ बोलना। अबे चुप।
अब तो बैंड बजेगी।
So team, no more wasting time. Let's get back to work right now. Okay? Mm.
चुपके से कट लेते हैं।
अरे सिद्धू, कहाँ जा रहे हो? यहाँ आओ। सुनिए, ये सिद्धू है, आपके पिताजी के सबसे पसंदीदा एम्प्लॉय।
तुम रिवेंज लेने का टाइम इतना जल्दी आ जाएगा मैंने सोचा नहीं था। अभी बताती हूँ। Rao ji, bring them to my chamber.
ji ma'am।
हाँ?
हमें जॉब से निकालने की बजाय पर्सनल चैम्बर में क्यों बुलाया यार? कहीं स्पेशल पनिशमेंट तो नहीं देने वाली है हमको?
अबे डर मत बे बेवकूफ।
एक बात कहनी थी राव जी, मैंने ऑफिस में आते ही एक चीज नोटिस की है।
हाँ बोलिए। हम्म, क्या?
हमारे इस ऑफिस में एक भी एम्प्लॉय को ड्रेस सेंस नहीं है, मैनर्स नहीं है। I want uniform for everyone.
Uniform?
O, okay madam.
कल से कोई भी अगर यूनिफॉर्म में नहीं आया या ऑन टाइम नहीं आया, you guys will be out. Now get out.
हाँ?
I said get out.
ए, चलना आगे चल।
बड़े बड़े निवाले खिला रहा हूं तुझे। <laughs>
आप अपने आप को समझते क्या है? आपको लगता है कि मैं मर गया हूं? उसे सी ई ओ बना करके मेरी पूरी इज्जत उतार दी आपने।
कैसी बातें कर रहा है तू? उसे नहीं जानता, वो बहुत पढ़ी लिखी है।
हाँ सुन लिया मैंने, आप कहते जा रहे हैं और मैं सुनता जा रहा हूँ। पढ़ाई करने के लिए आपने उसे फॉरेन भेज दिया, अब वो मेरे ऊपर ही ऑर्डर चला रही है।
देख लो, आ गई महारानी।
Oh my cutie.
देखिए, उस पप्पी से भी कम वैल्यू है मेरे इस घर में। अब क्या कहेंगे इस बारे में? हाय, अंदर जाओ, जाओ अंदर जाओ।
डैडी, मैं दादाजी के पास ही रहूंगी।
उनके साथ रहेगी तू भी उसी की तरह बन जाएगी। चल चल, जब देखो तब दादा दादा दादा।
डैडी, दादाजी।
क्यों भाई, जो साथी बोल रहा था सही है क्या? तूने अपने बॉस के साथ झगड़ा किया?
नहीं यार, हमारे झगड़ा करने के बाद वो बॉस बन गई।
कुछ भी कहो यार, प्लग में उंगली डाल के चालू करो या चालू करके उंगली डालो, बात तो एक ही है। शौक तो लगना ही है ना।
अबे शौक तो लगेगा, लेकिन हमें नहीं, उसको लगेगा।
<laughs> सबको शराब पीने के बाद चढ़ती है और इसे देखो जूस पीने के बाद ही चढ़ गई। अरे वो हमारी बॉस है यार।
ए, बॉस होगी तेरी, इतनी सी जिंदगी है उसमें भी एक लड़की को बॉस कह के पुकारूं क्या? उससे अच्छा तो नौकरी छोड़ देना बेहतर है। क्या बोलता है बे साथी?
बिल्कुल सही बोला भाई।
यूनिफॉर्म रूल इसलिए नहीं रखा गया कि उसे हमारे ड्रेस पसंद नहीं आए, बल्कि हम पसंद नहीं आए।
ए यूनिफॉर्म, बड़ा आया यूनिफॉर्म पहनने वाला। Good morning madam.
Yeah yeah, you don't worry about it, okay? I'll take care of it. बोलिए राव जी।
दरअसल मैम आपसे कुछ बात करनी थी इसलिए आए हैं।
ओके, किस बारे में?
अब आ,
आ, वो मैडम,
बोलूं?
तुम्हें जरा भी मैनेज नहीं है क्या?
Sorry madam.
Rao ji, आप दोनों एक ही बात करने आए हैं तो फिर तुम निकलो।
हाँ मैम। जी हाँ मैम।
मैडम वो कल अब
I said out.
जाओ ना बाहर, जाओ जाओ जाओ।
आ, जा रहा हूँ जा रहा हूँ।
Rao ji, टाइम वेस्ट मत कीजिए, जल्दी बताइए क्या बात है।
हाँ मैम। हर साल आपके पिताजी किसी भी एक डिपार्टमेंट के साथ टूर प्लान करते थे, तो इस बार कहाँ जाएंगे ये सोच करके टेक्निकल डिपार्टमेंट बहुत ही उत्सुक है मैम।
इस समय इन सब की जरूरत है क्या राव जी?
मैम हर साल आपके पिताजी स्टाफ के साथ टूर जाते थे, इसलिए सब बहुत खुश रहते हैं।
ठीक है ठीक है, वैसे कहाँ जाने की सोच रहे हैं आप लोग?
अब वो ऊटी, कोडाईकनाल, कुल्लू मनाली, ऐसे तीन ऑप्शंस हमारे सिद्धू ने रेडी करके रखे हैं मैम।
ओह, सिद्धू का प्लान है। ये सारे हिल स्टेशंस है ना?
जी हाँ।
ओके, प्लेस मैं डिसाइड करूंगी, उनके लिए सरप्राइज है ऐसा कहिएगा।
हाँ हाँ, ये तो बहुत ही अच्छा प्लान मैम। अच्छा सुनिए, आपको भी आना पड़ेगा मैम।
ओके, सोच के बताती हूँ।
हाँ हाँ जी जी जी, बढ़िया, बहुत बढ़िया।
मालिक,
Hey dad.
आओ बेटी, आरती ले लो।
डैड, आपको पता है ना, I don't believe in God.
ऐसा नहीं कहते बेटा।
क्यों, भगवान को गुस्सा आ जाएगा क्या?
हम्म।
डैड, एक बात पूछती हूँ, बताएंगे? अगर भगवान होता तो बचपन में ही मेरी माँ मुझसे दूर क्यों चली जाती? डैड, भगवान भगवान कुछ भी नहीं होता और मुझे यकीन दिलाने की कोशिश मत कीजिए। Okay bye dad. Driver
जी आता हूँ मैडम। अरे यार एक कांड हो गया भाई।
क्या हो गया भाई?
क्या हुआ?
क्यों इतना टेंशन में हो?
सब रख लिया यार, लेकिन एक चीज भूल गया भाई।
क्या?
अरे लेकिन
क्या हुआ भाई यार, अंडरवियर भूल गया।
अरे यार तू भी क्या अंडरवियर के लिए टेंशन ले रहा है?
ए, चार दिन का टूर है यार।
अरे मेरे भाई, पता है मैंने एक अंडरवियर चार दिन से पहन कर रखी हुई है।
ये कैसे भाई?
<laughs> अरे यार बड़ा सिंपल है।
कैसी बातें कर रहा है?
ये देखो, ये है मेरी अंडरवियर डे वन के लिए, अब उल्टा डे टू के लिए, अब डे थ्री उल्टा कर दिया, अब ये डे फोर। अरे भाई बस पहले ऊटी जाएगी या कोडाईकनाल?
वो दोनों जगह नहीं यार, कुल्लू मनाली जाएंगे।
ए, सुन भाई, ठंडी लग रही मतलब ऊटी आ गया क्या?
ए, तुम्हारी बकवास बंद करो। जब से बस में चढ़े हो देख रहा हूँ ऊटी कोडाईकनाल ऐसा कह के चिल्लाते जा रहे हो। अभी हम लोग किधर जा रहे हैं पता है? लांबा सिंह जा रहे हैं, शाम तक वापस आ जाएंगे।
क्या
राव जी, वो सच कह रहा है क्या?
पर मुझे भी तो अभी पता चला है।
ऐसे ही जाकर वापस आने के लिए इतना बैगेज जरूरी था क्या? ऐसे ही नहीं कहते हैं, औरतों को अधिकार देना ही नहीं चाहिए।
ए सिद्धू, तुम्हें गुस्सा आ रहा है ना तो बॉस को गाली दो, लेकिन हम औरतों को गाली मत दो।
दूंगा, सारी औरत जात को गाली दूंगा। मेरी बातें ऐसी ही होती हैं, तुम्हें चुभने लायक ही रहती हैं। भूकंप आने पर एक शहर सुधर सकता है, पर तुम औरतों की वजह से घायल हुए आदमी की जिंदगी कभी नहीं सुधर सकती।
हम कुछ नहीं बोल रहे हैं तो तुम कुछ भी बोलोगे क्या? हाँ, ये क्या बकवास कर रहे हो?
बहुत बोल रही है, बहुत बोल रही है।
अरे
यार पाउच करना, सेल्फी ले रहा हूँ थोड़ा, स्माइल भी करना, हाँ ऐसे स्टाइल से यार।
Who's that stupid?
वो वो खड़ा है।
ओह ये क्या? इसे तो मैं अभी सबक सिखाती हूँ। राव जी, सिद्धू को यहाँ बुलाइए।
हाँ, हाँ, अभी बुलाता हूँ। सिद्धू, सिद्धू इधर आओ।
अरे यार, ये कहाँ से आ गई यार?
अबे सिद्धू पकड़ में आ गया। मुझे सॉरी कहने को कह रहा था, अब देख सबके सामने कैसे सॉरी कहलवाती हूँ।
मैडम बुला रही है तुम्हें, जाओ।
हे, टेक्निकल हेड हो इसलिए दिखावा कर रहे हो, और इन सबके साथ मिसबिहेव क्यों किया? औरतों के बारे में कुछ भी अनाप शनाप बक रहे थे।
आ, मेरी गलती नहीं है मैडम।
अब इज्जत से इन सबको सॉरी कहो।
मैं नहीं बोलूंगा।
सॉरी कहोगे या अभी जॉब से रिजाइन करोगे?
अरे सिद्धू क्या कर रहे हो तुम? बोल दो सॉरी, बोल दो ना। हम्म।
हमें सॉरी सुनाई नहीं दिया।
सॉरी।
इस बार मुझे भी नहीं सुनाई दिया।
Sorry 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 sorry.
अगर ये हरकत दोबारा की ना तो सॉरी से माफी नहीं मिलेगी। Mind it.
मैडम, ये लड़कियों से नफरत करता है, कहीं ये वैसा तो नहीं?
मैडम शायद इसे लड़के पसंद है। हाँ। अच्छा किया।
सिद्धू, सिद्धू,
दोबारा पंगा नहीं लेगा।
सिद्धू, सिद्धू, ए
हाँ, मजा आया।
अरे अरे हाँ, बुलाओ
सिद्धू सुन यार, सिद्धू,
सिद्धू सुनना।
उसे, बुलाओ सिद्धू।
तुम सारी औरतें झूठी हो, मक्कार हो, आलसी हो, बेवफा हो, घमंडी हो, सब के सब धोखेबाज हो। इस औरत जात ने जन्म ही क्यों लिया पता नहीं। लगता है मर्द जाति का नाश करने के लिए पैदा हुई है, धोखा देने वाली, गद्दार।
ये व्यर्थ की बातें करना बंद करो।
कौन है बे? अच्छा खासा फ्लो जा रहा था, बीच में डिस्टर्ब किया। नहीं रोकूंगा, नहीं रोकूंगा खुद को मैं। अगर सुन नहीं सकते तो कान बंद करो। वैसे तुम कौन होते हो मुझे रोकने वाले?
एक स्त्री से जन्म लेकर उसी स्त्री के बारे में आपत्तिजनक बातें करते हो। स्त्री का मतलब तुम्हें पता भी है, वो इस सृष्टि को रचने वाली आदिशक्ति है।
रुक जाओ, रुक जाओ, मैं ये सब नहीं सुन सकता। औरत इस सृष्टि की रचना करने वाली नहीं, विनाश करने वाली है।
हम्म, उसकी महानता नहीं जानते, उसकी शक्ति को नहीं समझते, इसीलिए अज्ञानता की बातें करते हो।
देखो, औरतों के बारे में मुझे इतना ज्ञान देने की जरूरत नहीं है। वैसे ये आपका सारा सेटअप क्या है? ये गेटअप किस लिए? तुम कहीं किसी ड्रामा कंपनी से भागकर तो नहीं आए हो? इस जंगल में मुंह छुपाकर एक कोने में दुखी बैठे रहने का मतलब <laughs> या तो लवर भाग गई होगी या फिर बीवी भाग गई होगी।
चुप रह मूर्ख, मेरा अपमान करता है तू, बातों से नहीं समझेगा।
ये क्या मंत्रोच्चार? रोज टीवी चैनल ऑन करने पर तुम्हारी तरह धोखेबाज साधु ही दिखते हैं। तुम्हारे मंत्र किसी भी काम के नहीं है।
ओम अहम ब्रह्मास्मि, हर हर महादेव, कालिकायै नमः, कपालिन्यै नमः। ओम।
ये क्या शब्द दिया क्या? डॉगी या फिर कैट बन जाऊंगा? <laughs> जाकर अपना काम करो भाई, मंत्रोच्चार कर रहा है।
तू मेरे पास दोबारा आएगा, उस दिन का मुझे इंतजार रहेगा।
मैं और तुम्हें ढूंढते हुए यहां आऊंगा। <laughs> तो फिर वेट करो।
तू आएगा।
इसकी नजर, उसकी नजर, ऑफिस वालों की नजर, सबकी नजर उतर जाए। थू थू।
तो
अरे ओ, खाना खाए बिना सोना मत।
ठीक है। ये क्या? छोड़ो जान दो, मुझे सर दर्द देने के लिए सिर्फ ये बॉस ही ऐसा सोचा था, बीच में ये बुढ़ा भी आ गया। हाँ, सोने के बाद सुबह सब ठीक हो जाएगा।
छी छी, सुबह सुबह ब्लैक कैट, पता नहीं अब क्या पनौती लगेगी। छी छी, सुबह ब्लैक कैट का दर्शन और अभी इनका दर्शन। पापा आपको कितनी बार बोला है मेरा बाथरूम इस्तेमाल मत कीजिए।
अरे तो मैं क्या करूं, नीचे तेरी बहन ने हाउसफुल का बोर्ड लगा दिया है। क्या है इस बाथरूम में? पिघले हुए साबुन और टूटे हुए मग के अलावा। चल जा।
हाँ, आप ही ने तो सिखाया था ना कि कोई भी चीज पूरी तरह इस्तेमाल करो। और एक महीना इस्तेमाल कर लेता हूं।
खाली भैंस की तरह खाते रहता है।
सुनो, मेरा टिफिन तैयार है ना?
हाँ तैयार है।
माँ, मेरा लंच बॉक्स रेडी है ना?
बाप रे, सबको अर्जेंसी रहती है, सबको ऑर्डर करना है, कोई मदद करने के लिए नहीं आएगा। इसे देखो, अगर ये शादी कर ले तो इसकी जो बीवी होगी कम से कम वो तो मेरी मदद करेगी, लेकिन शादी की बात करते ही ये भड़क जाता है। हम्म हम्म
माँ, कितनी बार बताना पड़ेगा, हर बार ऑफिस जाने से पहले शादी की बात मत किया करो।
हाँ? अरे अब मैंने क्या कहा तुझसे?
बात मत करो, हर रोज शादी की बात या लड़की की बात। ए, चल हट जा।
दुनिया के सारे भाई अपनी बहन को कॉलेज तक ड्रॉप करते हैं, मगर इसने आज तक मुझसे एक बार नहीं पूछा। शह।
देखो, सारे भाई अपनी बहन को इसलिए ड्रॉप करते हैं ताकि वो दूसरी लड़कियों पर लाइन मारे।
हाँ,
मेरा ऐसा कोई चांस नहीं है, मुझे लड़कियों से नफरत है। पैदल चली जाओ, ड्रॉप करूंगा।
इसे मैंने तो कुछ बोला ही नहीं, इसे पता कैसे चला?
ला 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 ला।
हाँ आ गया। कल के बाद तो इसका घमंड चूर चूर हो गया होगा।
सिद्धू, क्यों तुम लड़कियों पे गुस्सा करते हो? दिखने में तो बहुत हैंडसम हो, तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है?
क्या है, तुम ही मेरी प्रॉब्लम हो।
हाँ अब आ, आ,
हाँ।
इसे कैसे सुनाई दिया?
जगा दो।
हाँ, आया बड़ा हीरो। सिद्धू, तुम्हें जब भी देखती हूँ तो मैं तुम्हारी दीवानी हो जाती हूँ। तुम लड़कियों से नफरत करते हो इसलिए कंट्रोल कर रही हूँ, वरना तो कब का पता नहीं क्या कर चुकी होती।
ये क्या, इनके होंठ नहीं हिल रहे हैं पर इनकी बातें सुनाई दे रही हैं। मुझे आज हो क्या गया है?
सॉरी कह देने से तुम्हें छोड़ दूंगी सोच रहे हो? तुम्हें इस ऑफिस से परमानेंटली भेजने का प्लान कर रही हूँ मैं।
हाँ, हाँ, क्या हो गया है मुझे, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। शादी की बात करने से डरने वाली माँ आज शादी की बात करने लग गई। कॉलेज में ड्रॉप करने के लिए कभी ना कहने वाली बहन आज मुंह पर ही डांट के चली गई। ऑफिस में मुझे देखने से डरने वाली लड़कियां मन चाहे कमेंट्स कर रही हैं। देखा जाए तो बॉस ने भी मुझे ही टारगेट किया।
मेरा श्राप ले।
हाँ? अच्छा तो बुढ़े, ये सब तेरा किया कराया है। लड़कियों से मुझे नफरत है, उनके पास दिल नहीं होता ऐसा बोला था। अब उनके मन की बातें सुनने का श्राप मुझे दे दिया। <laughs> मेरे बारे में तुम्हें ठीक से पता नहीं है बुढ़े। तूने मुझे ये जो श्राप दिया है इसको वरदान में कैसे बदलूंगा मुझे अच्छे से पता है। देखते रहना। सत्य है।
सुनो सिद्धू, तुम्हें एनकेजी अर्जेंटली बुला रहे हैं।
एनकेजी
हाँ
क्यों बुलाया होगा?
क्या हुआ? आप इतनी टेंशन में क्यों हैं?
धर्मा ग्रुप्स ने हमारे सारे पार्टनर्स को हाई परसेंटेज ऑफर देकर गलत तरीके से अपनी तरफ खींच लिया है बेटी। अपने पार्टनर्स के बिना हमारे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना बहुत ही मुश्किल है। अगर ऐसा ही रहा तो बहुत ही जल्द अपनी कंपनी को बंद करना पड़ेगा।
मैं कह रहा था कि इसे सी ई ओ नहीं बनाना चाहिए। अब आप देख रहे हैं ना आखिर क्या हो रहा है।
हाँ।
मुझ पे छोड़ दीजिए, मैं संभाल लूंगा।
इन सालों में जो तुमने किया वो काफी नहीं है। अगर तुमने अच्छी तरह ध्यान दिया होता तो आज कंपनी की हालत ऐसी नहीं होती।
डैड, don't worry, partners को कन्विंस करके सारे प्रोजेक्ट कंप्लीट करने की जिम्मेदारी मेरी होगी। Trust me.
Rao ji, आप और सिद्धू इसकी मदद करेंगे।
ओके सर।
मुझे किसी की मदद की कोई जरूरत नहीं है डैड।
हमारे पार्टनर्स को सिद्धू बहुत अच्छी तरह से जानता है बेटी, उसकी मदद तुम्हारे काम आएगी।
बात वो नहीं है।
अगर मैडम को पसंद नहीं है तो रहने दीजिए सर।
बेटी मेरी बात मान जा बेटी,
हाँ, मैं और इसकी मदद लूं?
आपको भी ना एक बाहर के आदमी पे भरोसा है, लेकिन अपने बेटे पे भरोसा नहीं है आपको। शी।
मालिक परेशान मत होइए, आप देखना वो सुधर जाएंगे।
उसके सुधरने की उम्मीद अब बिल्कुल नहीं है।
पिताजी कैसे हैं बेटा?
जब कंपनी प्रॉब्लम में है तो वो कैसे ठीक हो सकते हैं?
सही बात है, मुझे भी बहुत बुरा लग रहा है। पिताजी चल नहीं पा रहे हैं तो भला कंपनी कैसे चलाएंगे?
देखिए केबी जी, आप जब तकलीफ में थे तो जिस कंपनी ने आपको सपोर्ट किया उसके बुरे वक्त में आप उसे छोड़ देंगे, क्या ये इंसानियत कहलाएगी?
तो मैं क्या करूं बताइए? अब उस धर्मा ने मुझे अच्छा परसेंटेज ऑफर किया तो मैंने प्रॉमिस कर दिया।
पता नहीं कितने लोगों को करेगा प्रॉमिस। मुझे थ्री बेडरूम फ्लैट का प्रॉमिस किया था, काम वाले को दस तोला सोना देने का प्रॉमिस किया था। प्रॉमिस कभी पूरी करे ना करे, लेकिन ये आदत कभी ना जाएगी।
डैडी को आपसे बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं, प्लीज आप उन्हें अपसेट मत कीजिएगा अंकल।
अब इसमें अपसेट की कौन सी बात है, सबका अपना स्वार्थ होता है।
प्लीज अंकल, मेरी बात।
अब प्रोफेशनल मैटर काफी हो चुका है, अगर कुछ पर्सनल मैटर हो तो मुझे बताओ, सुन लूंगा, नहीं तो जा सकते हैं।
अब अंकल, अब
सर, केबी जी प्लीज एक बार सोच के तो देखिए।
मैं जाके बात करता हूँ। Please please, one minute one minute.
अरे नटखट, तुम यहाँ हो क्या? मैं तुम्हें बाथरूम में ढूंढ रहा था।
Excuse me sir.
तुम अपना काम करो, चलो। है, मैंने कहा ना तुम्हारी मैडम की कोई बात नहीं सुनूंगा।
ऐसा नहीं है सर, मेरे पास एक मस्त सुपर इंटरेस्टिंग पर्सनल मैटर है सर।
हाँ। हाँ, क्या है बोलो?
मैं बताता हूँ, लेकिन आप बेचैन मत होना।
हाँ, टेंशन मत लो, मेरा दिल बहुत ही मजबूत है।
हाँ,
दूसरे के पर्सनल मैटर से भला मुझे क्यों बेचैनी होगी?
बात यह है सर, आपके पीए को ट्रिपल बेडरूम फ्लैट, काम वाली को दस तोला सोना, ये जो आपने उनसे प्रॉमिस किया हुआ है, उनके साथ जो रोमांस कर रहे हो, आप असल में मारवाड़ी नहीं हो ये बात।
हाँ। हाँ, आ, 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 बाप रे।
सर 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 आ, आ,
ओके, तुझे ये सब कैसे पता?
वैसे मुझे भी दूसरों से संबंधित पर्सनल मैटर्स में बहुत इंटरेस्ट है सर, इसलिए मैंने पता किया।
अब, अब, अब ये तुमने किसी से बताया तो नहीं ना?
हमारे प्रोफेशनल मैटर्स को अगर आप शेयर नहीं करेंगे तो आपके पर्सनल मैटर्स को आपकी फैमिली के साथ शेयर करना पड़ेगा। भाभी जी, पाई
आ,
ये कौन है?
लागू।
हमारे ऑफिस का आदमी है, अच्छा लड़का है। आजा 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 आजा, मेरा परिवार मत उजाड़ो।
तो आप भी इनके कंपनी को मत उजाड़िए सर, प्लीज।
हाँ, अच्छा। आ, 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 बेटी, जब तक मेरी सांस रहेगी तुम्हारे पिताजी का साथ दूंगा।
हाँ?
ऐसे क्यों देख रही हो बेटी? इतनी जल्दी चेंज हो गया इसलिए? इस लड़के ने मुझे एकदम इम्प्रेस कर दिया है, इसलिए मैंने प्रॉमिस किया।
Thank you so much uncle.
Thank you, thank you.
Thanks sir.
अब वापस नहीं आओगे ना?
आप ही आओगे ना, पहला विकेट गिर गया।
मुझे शक है कि इसने पेन ड्राइव में सब कुछ रख लिया। हाँ, किसी ने देखा तो नहीं है।
नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, मतलब नहीं हो पाएगा।
अगर आप ऐसा कहेंगे अंकल तो कंपनी की पोजीशन का क्या होगा, जरा सोचिए।
मेरे लिए मेरी पोजीशन इंपॉर्टेंट है। आउट।
बस आप दो मिनट बाहर इंतजार कीजिए, मैं ये मैटर सॉल्व करता हूँ, प्लीज।
ओके चलो बेटी, बाहर इंतजार करते हैं।
हम्म।
क्या है, दादागिरी है क्या? ए, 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 मैंने शुरुआत ही वहीं से की थी बेटा।
अरे नहीं, अरे सर, बस मुझे दो मिनट बात करनी है आपसे, बस टू मिनट।
ए, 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 छोड़ दो उसे, उसे सिर्फ दो मिनट चाहिए ना, तो जाओ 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 जाओ।
एक बार अपनी वाइफ को बुला सकते हैं सर?
अरे धर्मा कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए उसी ने तो कहा था, उससे तुम क्या बात करोगे? हाँ हाँ, आओ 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 आओ। ये लड़का तुमसे बात करने के लिए बेचैन है, कर लो बात भाई।
आ, क्या बात करनी है?
<laughs> सीक्रेट्स।
सीक्रेट्स? <laughs> किसकी?
आप ही के मैडम।
मेरी? अभी डीमोनेटाइजेशन के वक्त वो सौ करोड़ ब्लैक मनी को व्हाइट करने वाली बात इससे पता होगी क्या?
डीमोनेटाइजेशन के वक्त आपने सौ करोड़ को वाइट किया था ना?
अब बाप रे, वो एम एल ए वीरभद्र के बेनाम आदमी हम ही हैं, ये मैटर लीक हो गया क्या?
एम एल ए वीरभद्र जी के बेनाम संपत्ति के मालिक
हाँ?
हाँ
आप ही हैं ना?
हाँ, मतलब बैंक लॉकर में छुपाए हुए चालीस किलो के सोने के बारे में भी?
वो बैंक के लॉकर में चालीस किलो छुपाया गया सोना।
हाँ हाँ।
हाँ? ए, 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 नहीं नहीं नहीं, छोड़ो इसे, छोड़ो छोड़ो, चलो बाहर जाओ। ये साहब है, ये सिद्धार्थ साहब है। अरे तुम जो बोलोगे वो मैं करूंगा।
ओके, क्या हम बाहर जा सकते हैं?
हाँ ओके ओके, चलो चलो आओ। बेटी पापा को बोल देना कि I am back, I am back. चलता हूँ बेटी, चलता हूँ बेटा, चलता हूँ बेटी, बाद में मिलते हैं। चल, क्या कर रही है यहाँ खड़ी खड़ी, अंदर चल।
इसे कैसे सब पता चल गया? अरे अरे पर
हाँ,
हे, वैसे तुमने उससे क्या कहा?
हम्म, मैंने सच कह दिया।
कैसे कन्विंस किया उसे?
ये सिद्धू ने एक बार जो कह दिया वो सौ बार कह देने के बराबर होता है। हम्म, दूसरा विकेट।
हैं?
हाँ? What?
माँ जल्दी से टिफिन दे दो, ऑफिस के लिए लेट हो रहा है। वैसे आज स्पेशल क्या है?
इडली बनाइए बेटा।
ओह
कैसा इंसान है ये, मेरी बहू से कितना काम करवाता है। उसने खाना खाया या नहीं ये तो कभी पूछता भी नहीं। हे भगवान, ये क्या मेहनत करने के लिए ही पैदा हुई है। इसकी तबीयत भी ठीक नहीं है। मैं तो मदद करना चाहती हूँ पर क्या करूँ।
माँ, तुमने खाना खाया? तुम बैठो। अरे मैं कह रहा हूं ना, बैठो बैठो माँ।
अरे पर
अब मैं तुम्हें खिलाऊंगा, और वो भी अपने हाथों से।
क्यों बेटा, ये एहसास तुझे पहली बार हुआ कि मुझसे पूछे?
माँ पहले तुम खाओ माँ। आ करो, अब अब पानी पियो।
बस बेटा, तेरे प्यार से ही मेरा पेट भर गया, खा ले। नहीं बेटा तू खा ले।
माँ तो तुम खाओ ना पहले। आ,
ले अब तू भी खा।
आ, तुम भी खाओ ना माँ।
ये क्या है सावित्री, अपने बेटे को अपने हाथों से खिला रही हो और मुझे प्लेट में दे रही हो?
शादी के तीस साल तक तो सिर्फ तुम्हारे बारे में ही सोचा, कभी अपने बच्चों के बारे में सोचा ही नहीं। छे।
पापा, माँ को बाहर घुमाकर कितना समय हो गया है?
हम्म, कुछ समय पहले फिल्म दिखाने ले गया था ना, याद है कि नहीं?
हम्म, फिल्म दिखाने, उसके बाद समंदर किनारे ले गए, शिरडी के साई बाबा ले गए, उसके बाद तिरुपति बालाजी के दर्शन करा दिए। ऐसा रहेगा तो कैसे चलेगा पापा?
तेरा मतलब क्या है? तेरी माँ को खुशी से नहीं रख रहा हूं क्या?
पापा, खुशी से रखना मतलब जरूरतें पूरी करना नहीं, इच्छाएं पूरी करना होता है। रख लीजिए,
दस हजार रुपए? पर किस लिए?
मेरी तरफ से तोहफा। पापा ले जाइए, माँ को बाहर ले जाइए, पूरी दुनिया दिखाइए।
हाँ
उसके बाद देखना प्लेट में होने वाला डोसा आपके मुंह तक कैसे पहुंचेगा।
सावित्री, सावित्री।
हाँ पा, पापा पापा, औरतों को सरप्राइज बहुत पसंद है।
हाँ ये सही कहा।
हाँ।
रोज रोज उन इडियट्स का टॉर्चर बढ़ता जा रहा है। कम से कम आज मेरा भाई मुझे ड्रॉप कर देता तो कितना अच्छा होता।
ए मिन्नू रुक, चल कॉलेज में ड्रॉप कर देता हूं।
क्यों ऐसे अचानक?
बैठ ना।
हम्म। <laughs> आज भैया को क्या हो गया?
अरे वाह क्या बात है गुरु।
बेड़ो, सामने देख अपनी छोरी आ रही है। साथ में कौन है?
अरे आज तो साथ में बॉडीगार्ड लेकर आ रहा है।
बॉडीगार्ड है कि लवर? कौन है? कि भाई है?
सही है सही है।
नहीं रे भाई लगता है।
भाई है रे भाई।
भाई इसी तरफ आ रहा है।
भाई ही हूं भाई हूं।
क्या रे शाणे, हीरोगिरी दिखाएगा तू?
नहीं भाई, ब्रदर्स, वो मेरी इकलौती बहन है, रोज इसी रूट से कॉलेज जाती है।
तो फिर यहां पर क्यों आया रे? हाँ
डेली तुम लोग ऐसे कमेंट्स करोगे तो बेचारी कॉलेज जाने से डरेगी ना।
हाँ। <laughs>
मेरी दादी को इसे डॉक्टर या इंजीनियर बनते देखना है, यही उसकी आखिरी इच्छा है। मेरे माता पिता की इच्छा है कि अगर ये अच्छे से पढ़ेगी तो इसे अच्छा जीवन साथी मिलेगा।
ओ
मेरी इच्छा है कि बहन को अच्छे से पढ़वा कर कोई अच्छी नौकरी करवा के और शादी करके विदा करूंगा तो आगे की जिंदगी में मेरी आत्मा को सुकून मिलेगा।
हम्म,
इतने सपने और इतनी इच्छाएं तुम्हारे कारण डिस्टर्ब होना ये सही नहीं है ना।
ओह, ये नहीं सुधरेंगे।
रोज आकर मेरी बहन को मत सताओ प्लीज।
हम सताएंगे तेरे को, जो करना है कर ले, हम यहीं पर ही रहेंगे। जब तेरा दिल करे देखने को आ जाना।
देखने तक क्यों जाना है भाई, हम ही कॉलेज जाने के लिए कोई रास्ता ढूंढ लेंगे। चलता हूं, बाय ब्रदर्स।
डर गया रे, डर गया।
हे मीनू, हे मीनू, चलो बैठ जाओ।
बड़े हीरो की तरह अपनी गाड़ी रोके थे। मुझे लगा था कि उनको डांटेंगे, लेकिन बेशर्मों की तरह उनसे भीख मांग रहे थे।
हम्म, क्यों? उन गुंडों को मैं ग्राउंड में भगा भगा के मारूंगा ये एक्सपेक्ट कर रही थी?
सही कहा, और एक बहन अपने भाई से इतना तो एक्सपेक्ट कर ही सकती है ना।
कर सकती है, उसमें गलत कुछ नहीं है। पर मीनू, अगर आज मैंने उनसे झगड़ा किया तो कल वो दुश्मनी निकालने के लिए तुम्हारे साथ कुछ उल्टा सीधा करेंगे तो मैं सह नहीं पाऊंगा।
सॉरी भैया, मैंने आपको गलत समझा।
चला पीछे बैठ जा। हम्म, अरे पहले अपने आंसू पोंछ।
Good evening ladies and gentleman, आज मैं बहुत ज्यादा खुश हूं क्योंकि मेरी बेटी ने आज मुझे गर्व से भर दिया है।
सारी मेहनत सिद्धू ने की और क्रेडिट मैं ले लूं, ये ठीक नहीं होगा।
उसने कुछ ऐसा किया है जिसे सुनने के बाद आप सब भी खुशी से फूले नहीं समाएंगे।
ये बात डैडी को बतानी ही होगी।
<laughs>
Thank you dad. Actually हुआ ये कि
सर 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 आपके डिसीजन सही होते हैं सर। पार्टनर्स की बात करें तो हासिनी जी ने उन्हें जो कन्विंस किया था वो बहुत ही बढ़िया था सर। ऑफिस में इन्हें देखता हूं तो ऐसा लगता है कि मैं आपको देख रहा हूं।
You are right Siddhu, I am very happy बेटा।
सिद्धू क्या कर रहे तू? इधर आ, इधर आ।
क्या राव जी?
ये कैसा अन्याय हो रहा है सिद्धू? मेहनत सारी तुमने की, लेकिन वो समझ रहे कि ये सब उनकी बेटी ने किया है और तुम उसका समर्थन भी कर रहे हो। ये क्या है भाई, ये तो टू मच हो गया। देखो, अपने टैलेंट प्रूव करने के ऐसे मौके को छोड़ना नहीं चाहिए।
राव जी, पहली बार सर की आंखों में मैंने खुशी देखी। एक एम्प्लॉय कुछ भी हासिल करता है तो उसे एक मेडल या फिर बोनस देते हैं, पर खुद की बेटी ने ही उन्हें जिताया है, इस बात का उनकी आंखों में कितना संतोष दिख रहा था। <laughs> उससे ज्यादा हमें और क्या चाहिए। चलते हैं सर, चलिए एक पेग लगाते हैं। शर्माइए मत, आइए।
चलो चलो।
Hi dad, good morning.
Hi baby, good morning.
Sir sir हमारा प्लान उल्टा पड़ गया है।
अरे हुआ क्या बोलो भी?
वो एन के ग्रुप वालों ने अपने पार्टनर्स वापस ले लिए सर।
ओह नो!
हाँ,
उन लोगों ने हमारे पार्टनर्स को भी अपनी तरफ कर लिया।
हम कंपनी की सक्सेस पार्टी प्लान करना चाहते थे और ये क्या शॉकिंग न्यूज़ है। कौन है वो जो धर्मा से पंगा ले रहा है?
यही है सर, सिद्धू नाम है।
हाँ, देख लूंगा मैं इसे।
Relax dad, let me handle this. कहाँ है तू?
हेलो।
हेलो सिद्धू।
हाँ कौन?
आ, मैं हूँ मैं हूँ सिद्धू।
मैं हूँ मतलब?
मैं हासिनी।
मैडम आप अब, आपने कैसे कॉल कर लिया?
क्यों?
ए भाई कैसा है तू?
मैं कॉल नहीं कर सकती क्या?
पहली बार है ना मैडम, इसलिए एक्सपेक्ट नहीं किया था।
संडे है ना, क्या कर रहे हो तुम? आ, आज क्या तुमसे मिलना पॉसिबल हो पाएगा?
क्यों नहीं पॉसिबल होगा मैम, आप बस ऑर्डर कीजिए, पल भर में आपके सामने हाजिर हो जाऊंगा।
उसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं खुद ही आ रही हूँ पाँच मिनट में।
Okay madam.
<laughs>
क्यों बे बड़ा मटक रहा है तू? फोन पे कौन था?
बॉस।
बॉस?
बॉस
मुझे पिकअप करने के लिए आ रही हैं पांच मिनट में। मैं रेडी होके आता हूँ।
हम्म?
<laughs> इस खटारा स्कूटर को पिकअप करने के लिए जैगुआर आ रही है बोल रहा है। बात करता है ये भी।
ऑलरेडी आ गई है वो तो।
अबे यार,
हाय मैडम।
क्या दिन आ गया, सिद्धू अब जैगुआर कार में बैठेगा।
अबे वो अभी बस कार में बैठ रहा है बे, अभी से शादी के मंडप में मत बिठा, मर जाएगा टेंशन से।
हाँ
हाँ, लगता है पहली बार इतनी बड़ी गाड़ी में बैठ रहा है।
हाँ मैडम, फर्स्ट टाइम ही है।
हे, मैं ऐसा नहीं सोच रही थी।
आ, आ, आप सोच नहीं रही हैं फिर भी फर्स्ट टाइम ही है।
Wow, my favourite lily flowers.
Ma'am वो फ्लावर्स देखे आपने? लिली फ्लावर्स लगते हैं, आ, मुझे बहुत पसंद है।
Oh really? मुझे भी वो फ्लावर्स बहुत पसंद है। You have a great taste, Siddhu. <laughs>
<laughs>
Ah, George Michael, I really miss you.
ये जॉर्ज माइकल का सॉन्ग है ना, मुझे बहुत पसंद है।
हाँ? हे सिद्धू, तुम्हें भी जॉर्ज माइकल पसंद है?
आ, मैं तो उसके पीछे पागल हूँ। बचपन में मैं खाने का निवाला चांद को देखकर नहीं खाता था, जॉर्ज माइकल सॉन्ग सुनने के बाद ही खाता था।
हाँ?
मेरी माँ कहती थी।
<laughs> हम दोनों की पसंद कितनी मिलती जुलती है ना सिद्धू? और तो और हमारे ड्रेस कलर्स भी। How sweet, isn't it?
uh, आ, रहने दो मैम, हाँ बहुत ही अमीर हो और मैं बहुत गरीब।
हाँ?
आ, हमारी पसंद आपस में कैसे मिल सकती है?
पसंद नापसंद से इसका कोई लेना देना नहीं है सिद्धू, ये तो इंडिविजुअल पर डिपेंड करता है।
आ?
क्या अमीर गरीब, क्या सिद्धू तुम भी ना।
आ,
<laughs>
आ,
Hey, sit down.
आ,
क्या ऑर्डर करेंगे तो अच्छा होगा? स्मोक चिकन, मैक्सिकन पिज्जा, हाँ हाँ, हाँ, club sandwich and cappuccino.
Madam club sandwich cappuccino ठीक है ना?
हाँ, here we go again.
बोलिए sir।
Two club sandwich and two cappuccino, okay?
ji Okay sir.
Hey Siddhu, how is it possible every single time? अपने मन में मैं जो भी सोचती हूँ तुम भी बिल्कुल वही सोचते हो। It's so wonderful, है ना?
ऐसा कुछ नहीं है, कभी कभी कुछ बातें मिल जाती हैं मैडम।
कुछ नहीं, सब कुछ। मेरे मन को तुम किताब की तरह पढ़ रहे हो। I am really excited, you know.
आपको इस तरह खुश देखकर मुझे भी बहुत खुशी हो रही है।
आपकी खुशी को मैं भी शेयर कर सकती हूँ क्या?
आ? आ, आप धर्मा जी की बेटी साशा है ना?
In yes.
Uh,
Sorry to disturb you, मैं तुम्हारे लिए ही यहाँ आई हूँ।
आ,
मुझे तुमसे पांच मिनट पर्सनल बात करनी है।
आ,
सिद्धू के साथ पर्सनल बात? मेरे सामने सिद्धू को टच कर रही है।
हमारी कंपनी का जी एम तुम्हें बनना है। ये मेरा फैसला है, ये मेरा कार्ड है।
No no no, don't take that card Sidhu, please.
शाम तक सोचने के बाद हाँ कह देना, ओके? <laughs>
हेलो मैडम, ये सिद्धू ऑफर्स और डिस्काउंट्स पर फिसलने वालों में से नहीं है।
हम मेरे ऑफर को रिजेक्ट कर रहे हो?
जाओ यहां से, ऐसे ऑफर्स बहुत देखे हैं।
देख लूंगी तुम्हें।
अ, अ, मैडम मैडम उठिए मैडम, संभल के। आ, आ, आ,
अरे बेटा इनको क्या हो गया? हाँ
कुछ नहीं हुआ, पार्टी में दो ग्लास ज्यादा पी लिए। मैडम का रूम कहाँ है दिखाओ।
आइए दिखाता हूँ। बेटा आज के जमाने में आप जैसे लोग भी हैं, मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है।
हाँ ठीक है ठीक है। वैसे सर तो सो गए हैं ना?
हाँ वो सो गए हैं, आप अंदर चलिए।
अरे बाप रे डॉगी।
अरे घबराइए मत, वो कुछ नहीं करेगा। आइए अंदर आइए। मेम साहब का बेडरूम ऊपर है। आओ बेटा अंदर आओ। लाओ इसे मुझे दे दो।
Hey Sidhu, don't leave me. सिर्फ तुम्हारी वजह से मैं ये नई दुनिया देख पा रही हूँ। I really like you.
मुझे भी आप बहुत पसंद है मैडम।
बेटा, आजकल आप जैसे इंसान भी होते हैं।
अरे भाई मुझे जाने दो, अब चलो, वो सो रही हैं, चलो।
आ, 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 बेटा बेटा आ,
हाँ, मैडम तो खाली पेट सो रही हैं, वो बीच में उठ सकती हैं। आ, कुछ खाने का इंतजाम करके रखो।
बेटा, आजकल आप जैसे इंसान भी होते हैं।
अरे रुको भाई, क्यों सता रहे हो मुझे? तारीफों से भी जान निकल सकती है, ये मैं पहली बार देख रहा हूँ। चलता हूँ मैं।
बेटा, आज के जमाने में आप जैसे इंसान होते हैं, मुझे विश्वास नहीं हो रहा बेटा।
ए, अरे हाँ मैं जा रहा हूँ।
ओहो, तो मैटर घर तक पहुंच गया है, देखता हूँ।
आ, आ, आ,
हे डर्टी फेलो,
हल्का हो गया। जब देखो धोता ही रहता है।
हे अपना हाथ तो धो ले बे।
अरे कुछ भी गंदा नहीं है यार, हाथ धो ले। हट। वाह, नाइस पोस्टर। हेलो, हाय, कैसे हैं आप?
अरे साथी कैसे हो? <laughs> बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।
<laughs> हे डूड,
हे कैसा है?
हाय, कैसे हो ब्रो? हे बेबी, कोटी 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 कोटी। आम कैसे दिया रे?
दस रुपए।
आ, आ, ये क्या सबके सब ठंडा, एक भी गर्म नहीं है यार।
अरे सब गर्म ही तो है।
चलो लाओ दे दो यार।
हाँ ये लो।
हम्म, गर्म है क्या?
एकदम गर्म है साहब।
हम्म हम्म हम्म।
क्यों बे, टॉयलेट में जाके सू कर लिया बस हो गया क्या? हाथ नहीं धोना होता है क्या?
अबे पानी क्यों वेस्ट करना? खाएगा क्या?
ए, छी, गंदा कहीं का।
हम्म
अगर तेरी तरह सब सोचे कि हाथ धोने से पानी वेस्ट होता है तो क्या होगा पता है?
हम्म हम्म हाथ धो रहा है कि नहा रहा है?
तुझे तो आदत है ना। आ? अरे ओए, अरे हाथ तो हाथ तो धो दे भाई।
अबे कुछ भी गंदा नहीं है मेरे हाथ में।
देखा आपने, जब तक सबक नहीं मिलता ना तब तक बात समझ में नहीं आती है। अब ये टॉयलेट के बाद सिर्फ हाथ नहीं धोएगा बल्कि नहा भी लेगा। बहुत बनता था। मैंने कहा था ना, कूल, शांत हो जाओ, मेरी बात सुना कर भाई।
चल जा बे, सब तेरी ही गलती है।
हाँ हाँ।
हे बॉस यार,
बाप रे, बॉस यहाँ पर है, पीछे देख।
अरे भाई
अबे सिद्धू, तू यहाँ क्या कर रहा है?
अरे भाई, ए, आ, आ,
वैसे नाइस सरप्राइज है। तुम्हारी कौन सी रो है?
आ, तेरा कौन सा रो है?
हमारी बी है।
आ, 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 सीट नंबर्स?
हमारा भी बी है। आ, तुम्हारा सीट नंबर कौन सा है?
Seat number twenty three twenty four.
हाँ,
हमारा भी ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर है।
आ,
अबे ये कैसे हो सकता है?
ऐसे।
आ,
हम्म।
हो गया सत्यानाश।
हटो यार, नेक्स्ट शो के लिए ट्राई करो।
हम्म,
गर्लफ्रेंड क्या मिली, अपने दोस्तों को ही भूल गया ये। दोस्तों की कदर नहीं है इसे।
सही कह रहा है, कल तू भी ऐसा ही करेगा।
हाँ? हाँ?
चल दो टिकट लेकर आते हैं।
छे, इसकी तो ऐसा लग रहा है कि फिल्म देखने नहीं टॉयलेट करने आए हैं यार।
ए छी छी छी,
घर जाके नहा लेना। हट।
डर्टी।
हो
It's okay. Sit down. Sit.
मजा आ रहा है।
शॉपिंग कहा तो फिल्म दिखाने ले आया। फिल्म में सौ रुपए में काम हो जाता है ना। She,
अरे यार, किरण के साथ जो फिल्म देखने आई थी वही फिर से वासु के साथ देखनी पड़ रही है।
हम्म।
बोर हो रही हूँ।
कितना कंजूस है ये, और कितनी बोरिंग फिल्म है।
ओ, ये क्या हो रहा है?
मुझे तो आना ही नहीं था, इसने जबरदस्ती की इसलिए मैं आ गई।
मॉल में।
अरे सिद्धू, थिएटर तक पहुंचने वाले तुम्हारे प्यार को ब्रेकअप तक कैसे ले जाती हूँ देख लेना।
हासिनी, मैं थोड़ा बाहर जाके आता हूँ।
हम्म, ओके।
गुरुजी, फर्स्ट टाइम तुम्हारा वरदान मुझे शराब की तरह लग रहा है। जहां पर भी जाता हूं वाईफाई फोर जी नेटवर्क की तरह ये टॉर्चर क्या है सब। गुरुजी।
ए, रोमांस करने के लिए तुम्हारे बॉस के बदले मैं काम आ सकती हूँ क्यों? तुम्हारी romantic love story restaurant, pub और थिएटर तक ही सीमित है या बेडरूम तक भी पहुंच गई है? उसने अपना सब कुछ दे दिया क्या?
बेवजह की फालतू बातें कर रही हो।
लगता है बातों से बात नहीं बनने वाली।
ये सब क्या है, पागल हो गई हो?
हाँ, तुम्हारे पीछे पागल हो गई हूँ। तुम्हें जो ऑफिस का ऑफर दिया था ना, वो अभी तक खाली पड़ा है, कॉल कर लेना। ओके?
ए सिद्धू, क्या हुआ है तुम्हें?
कुछ भी नहीं।
ए, कुछ तो छुपा रहे हो, सच सच बताओ।
I love you.
हाँ?
I love you too. तुमसे ये बात सुनने के लिए मैंने कितने दिन इंतजार किया है।
I love you.
अगर इनकी जगह मैं और सिद्धू होते तो कितना अच्छा होता।
मैडम आप कुछ भी कहो, ये प्रपोज करने का काम बहुत ही मुश्किल होता है।
हाँ, मुश्किल है कहकर प्रपोज नहीं करोगे तो दिल की बात कैसे पता चलेगी?
अभी पता चला जी।
व्हाट? क्या पता चला?
प्रपोज करने में देरी नहीं करनी चाहिए।
पता चल गया ना, तो अब देर क्यों कर रहे हो?
सुनिए ना, आपसे एक बात करनी है।
बोलो ना सिद्धू।
कैसे कहूँ पता नहीं चल रहा है।
टेंशन मत बढ़ाओ सिद्धू, ये सस्पेंस में और नहीं सह सकती। किसी तरह हिम्मत करके बोलो ना सिद्धू।
आ, आ,
हम्म, हाँ हाँ हाँ।
आ, मुझसे नहीं हो रहा है। मैं रात को अच्छे से प्रैक्टिस करके सुबह बता दूंगा।
ओह गॉड, अगर सुबह नहीं कहा ना तो।
आ, आ, आप धमकी दोगी तो बिना बोले कैसे रह सकता हूँ मैडम? बोलूंगा, प्लीज प्लीज। औरतों से मुझे नफरत थी, लेकिन पहली बार मुझे प्यार हो गया। इतने सालों से मैंने प्रार्थना नहीं की, इसलिए मुझे सजा मत देना। मेरा प्यार सफल हो जाए इसलिए आप भी मुझे आशीर्वाद दे दो।
इन्हें क्या हो गया दादी?
ये आज प्यार के लिए कैसे प्रार्थना कर रहे हैं?
लगता है इसे कोई लड़की पसंद आ गई है। हाँ। हम्म।
हम्म हम्म हम्म।
हासिनी।
हाँ
आ, कल शाम को मैंने कहा था ना कि तुमसे कुछ कहना है।
कहो।
आ, आ, तुम पीछे मत मुड़ना, क्योंकि तुम्हारी आंखों में देखूंगा तो जो कहना चाहता हूं वो कह नहीं पाऊंगा। मैंने कभी भी किसी लड़की से प्यार नहीं किया और किसी को भी पसंद नहीं किया, और मेरे विचार लड़कियों के प्रति कभी अच्छे नहीं थे। ऐसे में पहली बार मेरी दुनिया में एक लड़की आ गई, वो तुम ही हो। तुम्हारे साथ मिलकर घूमना, मिलकर हंसना, इस वजह से मुझ में नई फीलिंग्स पैदा हुई हैं। इतना ही नहीं, फर्स्ट टाइम पब में आपका किस, उस पल में ही मुझे आपसे प्यार हो गया मैडम।
पब में जो किस किया उसकी वजह से प्यार हुआ, या फिर थिएटर में जो किस किया था उसकी वजह से?
थिएटर का किस, वो सब तो मैंने नहीं किया था।
मेरे कुछ कहे बिना ही किस वाली बात सच नहीं है ये कहने पर ही मैं समझ गई थी वो कितना सच है। यही वजह है कि मैं किसी भी मर्द पर भरोसा नहीं करती।
गुरुजी, गुरुजी, हासिनी, हासिनी प्लीज बस एक बार मेरी बात सुन लो।
अब तुम्हारे कहने के लिए या मेरे सुनने के लिए कुछ भी नहीं बचा है। Just get out.
अरे हासिनी, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मुझे पता है तुम भी मुझसे बहुत प्यार करती हो। प्लीज मुझे समझो, please Hasini, I love you.
कैसा लब है तेरा कैरेक्टर क्या है मैं पहले से जानता हूँ। अब हासिनी को भी पता चल गया है। तुझे क्या लगता है कि आंखों पे चश्मा लगाने से लोग तुझे शरीफ समझेंगे?
ऐसी बात नहीं है सर।
ए, अपनी कहानी किसी और को जाके बता, मुझे नहीं। चल भाग।
हासिनी मेरी बात तो सुनो, मुझे समझने की कोशिश करो प्लीज हासिनी, प्लीज।
अरे चल चल बाहर, बाहर चल, बाहर।
अरे ये
Sidhu,
अरे सिद्धू ऐसे क्यों ले जा रहे हैं?
क्या हो गया?
इसे क्यों बाहर ले जा रहे हैं?
अरे इसे ऐसे क्यों बाहर निकाल रहे हैं?
कुछ तो बात है।
सिद्धू,
अरे सिद्धू
निकालो इसे, बाहर जाओ।
कम से कम मेरी बात तो सुनिए सर।
तेरी बात कौन सुनेगा? चल
क्या किया इसने?
बात क्या है?
सिद्धू,
अरे सिद्धू क्या हुआ?
सिद्धू,
सिद्धू सुन, बात क्या है यार?
सिद्धू, क्या हो रहा है ये सब?
सिद्धू
तेरे जैसे थर्ड ग्रेड लोग गेट के बाहर ही होने चाहिए, जिन्हें अपनी औकात याद नहीं रहती। हम तुझे सिर्फ ऑफिस से बाहर नहीं निकाल रहे हैं, बल्कि तेरी बॉस की लाइफ से भी। गेट आउट, ले जाओ इसे।
चलो चलो
sir.
Get back to work.
गुरुजी, मेरे यहाँ तो मुझे ही मरवा दिया। आ रहा हूं मैं। मेरे हाथों से आज तुमने मुझे ही मारा। ओए!
इस तरह शुरू हुई ये प्रेम कहानी खत्म हो जाएगी या एक नया मोड़ लेगी, ये तो सिर्फ गुरुजी ही बता सकते हैं।
ए बुढ़े, मेरी जिंदगी में हलचल मचाकर यहां पर शांति से तपस्या कर रहे हो।
मैंने कहा था ना एक दिन तू मेरे पास वापस आएगा। प्रेम का एहसास होने के बाद समझ में आया स्त्री की अहमियत।
गुरुजी, कृपा करके इस श्राप को हटा दीजिए गुरुजी।
<laughs> तुम दोनों के मन में एक दूसरे के लिए प्रेम दिख रहा है मुझे, पर एक दूसरे का अहंकार बीच में दिख रहा है। मैं अपने श्राप को हटा सकता हूं, पर तुम्हारे अंदर के प्यार को।
प्यार? अब कैसा प्यार गुरुजी? वो कब का खत्म हो गया है। वो मुझसे प्यार करती है इस बात की उम्मीद भी चली गई। अब से मेरी लाइफ में ये प्यार, शादी नाम के अक्षरों के लिए जगह ही नहीं बची। गुरुजी, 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 मैं ऐसे ही रह जाऊंगा गुरुजी, मैं मेरी तरह ही रहूंगा। मुझे लड़कियां, प्यार, शादी ये सब कुछ भी नहीं चाहिए गुरुजी। मैं हमेशा लड़कियों से नफरत करता रहूंगा। श्राप हटाइए वरना मैं इसमें कूद के मर जाऊंगा।
देखो बेटा, तुम्हें लड़कियों को समझने के लिए मैंने श्राप दिया था, ना कि अपनी जिंदगी को बर्बाद करने के लिए। अब तुझे मैं श्राप से मुक्त करता हूं। बेटा, आज मैं अमरनाथ की यात्रा पर जा रहा हूं। चालीस दिनों के बाद मैं तुम्हें फिर मिलूंगा। शुभम भवतु।
ये सब मुझे क्यों बता रहे हैं? बाप रे, ये गुरुजी मुझे वापस मुसीबत में तो नहीं डाल रहे हैं। गुरुजी, मेरी एक इच्छा है, जिंदगी में फिर कभी आपसे मिलने की जरूरत ना पड़े। अगर हो सके तो फिर से मुझे वही श्राप एक बार दे दीजिए।
ठीक है बेटा, तथास्तु।
सिद्धू, तू कब आया बेटा?
आ, ये सब क्या है बोलो माँ?
अरे सिद्धू, तेरे लिए ना बहुत अच्छा रिश्ता आया है, ये देख फोटो।
हम्म, हाँ देखो देखो।
हाँ। दोबारा लड़की और शादी के बारे में बात करोगी तो मैं मार डालूंगा।
अरे बाप रे,
जाओ यहां से,
चलिए माँ जी चलिए।
ये नहीं सुधरने वाला, इसकी शादी
जाओ यहां से।
अरे
कभी नहीं होगी।
हम्म, अब सुबह होने पर ये औरतों का टॉर्चर मेरे पास नहीं रहेगा। गुरुजी, आपको आपकी माया मुझे अब से नहीं चाहिए। हाँ, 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 आ, हम, हाँ, हाँ, ये क्या, मैं कहाँ हूँ? ये कोई नई जगह लग रही है। हाँ, हाँ, कहीं मैं रात को किसी स्टार होटल में आ गया क्या? देखने पर ये होटल की तरह नहीं लग रहा है। कहाँ हूँ मैं? क्या है ये? कोई मुझे पहचान भी नहीं रहा है। ये तो रामू की तरह लग रहा है। ये तो रामू ही है।
जूस लीजिए मेम साहब।
क्या मेम साहब?
आ,
हे भगवान, अब ये कौन सी नई मुसीबत है?
आ,
हे भगवान, मैं हासिनी की बॉडी में कैसे आ गया? यहाँ पर इसकी बॉडी में मैं हूँ तो वहां मेरी बॉडी में कौन है? गुरुजी फिर से मुझे मुसीबत में डाल दिया।
I can't see anything. Uh-huh. These are not my specs. Huh? Where the hell am I? कहीं मुझे किसी ने किडनैप तो नहीं कर लिया? हाँ? कहाँ पर हूँ मैं? हाँ? Okay, okay, let me check. Oh my God!
इसका मोबाइल पता नहीं कहां पर है। ये रहा, मेरा ही नंबर डायल करना पड़ेगा ना। हे भगवान। Siddhu, Siddhu,
Madam,
Siddhu, what the hell you did to me? तुम्हारी आत्मा मुझ में और मेरी आत्मा तुम में, ये क्या कोई ब्लैक मैजिक है? क्या किया बताओ?
ना मैंने कुछ किया और ना ही करवाया। वो हुआ यूं कि,
I am going to kill you right now. You better tell me the truth, you bloody.
देखिए मैडम, अगर फोन पर बताऊंगा तो आप समझेंगे नहीं।
तो फिर अभी इधर आओ अर्जेंटली।
नहीं नहीं, अगर मैं वहां आया या आप यहाँ आए तो प्रॉब्लम हो जाएगी। एक काम करते हैं, ऑफिस में मिलते हैं।
क्या हमारे ऑफिस में मिलेंगे?
हाँ, आपके ऑफिस में मिलते हैं।
फाइन, दस मिनट में ऑफिस में पहुंचो, वरना तुम तुम्हारी खैर नहीं आज।
मैडम।
और इस तरह इन दोनों के प्यार होने की वजह गुरुजी इनके प्यार के सफल होने की वजह भी बनना चाहते थे, इसलिए सिद्धू के शरीर में हासिनी और हासिनी के शरीर में सिद्धू की आत्माएं बदलती। देखते हैं इनकी प्रेम कहानी अब क्या मोड़ लेती है।
बॉस आकर अब पता नहीं कौन सा बखेड़ा खड़ा करेंगी। आ, सोच के ही डर लग रहा है। हे भगवान।
ए, ए सिद्धू, कहाँ जा रहे हो तुम? तुम्हें मना किया था ना ऑफिस में आने के लिए। चलो। ए, मना किया था ना तुम्हें, क्या कर रहे हो तुम?
छोड़ो मुझे। गुरुजी, लगता है वो यहां आ गई है। आज तुम मरा सिद्धू।
You, ये क्या है?
अरे
कोई ब्लैक मैजिक है? तुम्हारी बॉडी में मैं, मेरी बॉडी में तुम, कैसे? What's happening? I want to know.
Please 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 गुस्सा मत करिए, जो हुआ वो सब बता दो। प्लीज आइए आइए बैठिए ना, प्लीज रिलैक्स हो जाइए, रिलैक्स होकर बैठिए, मैं सब कुछ डिटेल में बताता हूँ। Please relax.
क्या तुम्हारी बॉडी में रिलैक्स हो जाऊं? मैं कितनी फ्रस्ट्रेट हो गई हूं तुम जानते हो? I want to know everything right now, tell me.
Okay okay, वैसे ये सब की वजह वो गुरुजी है।
Guruji? Who the hell is Guruji? What the hell are you talking? बोलो।
हासनी, हाँ? ये क्या, मैंने तो हाफ पी है, फुल पीने जैसा सब कुछ रिवर्स क्यों लग रहा है? आ? फिर से इसे अंदर क्यों आने दिया? ये कैसा आदमी है, जानते हुए इसे अंदर आने देंगे तो हमारी क्या इज्जत रह जाएगी?
उसी बारे में बात कर रही हूँ, आप जरा बाहर वेट करेंगे प्लीज।
हासिनी, तुम्हारे भले के लिए बोल रहा हूं, ऐसे नाकारों पे भरोसा मत करो।
पहले आप बाहर जाएंगे।
जाता हूं। सिद्धू, इस ऑफिस में दोबारा तू कैसे आता है मैं देखता हूं,
हम्म
देखता हूं।
हाँ, आइए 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 बैठिए।
ओके, अब बोलो कौन है वो गुरुजी? हमारे सोल बदलने में उनका क्या संबंध है? बताओ।
ओके, वैसे मुझे ऑफिस से बाहर निकाल देने के बाद मैं वहाँ।
क्या तुमने मुझसे प्यार किया था? सच्चा प्यार तो मैंने तुमसे किया था। यकीन दिलाकर मुझे धोखा देने वाले तुम थे। तुम्हें प्यार का मतलब भी पता है? मुझे पता है। अगर सच में तुम्हें पता होता तो मेरी जिंदगी से तुम ऐसे खेलते नहीं। असल में तुम मेरी जिंदगी में आए ही क्यों?
सॉरी हासिनी, बस चालीस दिन रुक जाइए।
क्या चालीस दिन?
हाँ, उसके बाद तुम्हारी बॉडी से ही नहीं, तुम्हारी जिंदगी से भी हमेशा के लिए चला जाऊंगा।
हाँ, फोर्टी सेकंड्स भी तुम्हारी बॉडी में सह नहीं पा रही हूं।
मुझे पता है, पर अब कुछ नहीं हो सकता क्योंकि वो गुरुजी अब यहाँ नहीं है, ये हिमालय में चले गए हैं। चालीस दिन बाद ही लौटेंगे।
No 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 no, तुमसे प्यार करना मेरी गलती थी, ये मुझे अभी पता चला।
Please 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 समझने की कोशिश कीजिए।
I will never forgive you, you are finished.
Hasini, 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 Guruji.
अरे क्या रे सिद्धू?
सिद्धू ए welcome यार, आ गया अरे क्या हुआ यार?
क्या हुआ?
उस समय तो गेट आउट बोल दिया था, तेरे बिना कहीं कंपनी बंद ना हो जाए इसलिए तेरा पैर पकड़ कर ले आई क्या?
Hold your tongue, boss के बारे में ऐसी बुरी बातें मत बोलो।
ओ जरा इसकी बातें सुन।
वैसे ये बता, अंदर मैडम के साथ मीटिंग हो रही थी या तुम दोनों की फाइटिंग चल रही थी?
Shut up you silly guys.
भाइयों ये चेंज हो गया, वापस जॉब ज्वाइन करने के बाद ये तो बॉस के गुण गाने लगा है यार।
सिद्धू, वो नए प्रोजेक्ट्स की रिपोर्ट्स कहाँ पर हैं?
नया प्रोजेक्ट?
अरे तूने उस दिन किया तो था यार।
ऐसे कैसे भूल गए?
हाँ देना वापस देना, तेरे टेबल पे होगी।
बताओ ना,
जल्दी करना, फाइल देना यार। क्या कर रहा है तू? क्या हो गया तुझे? अरे कहाँ जा रहा है तू?
ए सिद्धू,
ए सिद्धू, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
सिद्धू चलो यहाँ जाओ, क्या गर्ल्स टॉयलेट है।
Sorry, I am so sorry sorry.
ला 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 ला। अरे भाई सुनना, बॉस को तूने अच्छी तरह से मैनेज कर लिया। लाइफ में तुझे फिर से ऑफिस में लेंगे मैंने सोचा ही नहीं था, पर यार तूने सीन को इस तरह से घुमाया कि तू अपनी सीट पे फिर से वापस आ गया। तू यार जीनियस है।
आप जाइए यहाँ से, जाइए।
मेरे ऊपर गुस्सा हो रहा है।
हाँ, इस बॉडी में और फोर्टी डेज कैसे रहूंगी, सोचकर ही इरिटेट हो रही हूँ मैं। बट इस चीटर को मेरी जिंदगी से जाने वाले उस दिन तक इस बॉडी में एडजस्ट करना ही होगा। पर सबसे पहले इसका स्टाइल बदलना होगा। हाँ।
Stop it!
अरे भाई तू आया है, मुझे लगा कि एनकेजी आ गए। अरे नाचो रे नाचो।
जाके काम शुरू करो। हाँ, और तुम मेरे साथ आओ।
आ, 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 मैं आया आया।
अरे भाई आना भाई, थोड़ा मजे करेंगे ना।
आया, आया।
क्या रे सिद्धू, थोड़ा जल्दी आना चाहिए था ना।
ये ड्रेस क्या है, ये डांस क्या है? पूरे ऑफिस स्टाफ को ऑर्केस्ट्रा ट्रूप के रूप में बदल दिया है। सब लोग पागल हो गए हैं। असल में वो बॉस है, ये बात वो भूल गई है क्या?
ए सिद्धू, हमारे बॉस को अगर कुछ कहा ना तो ऑफिस के लोगों को बुरा लगेगा।
हाँ, क्या? हाँ सिद्धू, बॉस को कुछ मत बोल, वो बहुत बदल चुकी है, सारे रूल्स बदल दिए, पूरा फ्रीडम दे दिया।
सही बात है।
हमारे साथ लंच करती है,
हाँ?
हमारे साथ डांस भी करती है।
वो हम सबको एम्प्लॉय की तरह नहीं बल्कि फ्रेंड की तरह ट्रीट कर रही, समझे?
हाँ,
हाँ, हाँ, ये देखो फ्रेंडशिप बैंड।
तुमने क्या सोचा था, बिना मंदिर के वो एक देवी है।
देवी है?
हाँ, हाँ, और हम सब उनके भक्त हैं।
बिल्कुल।
हाँ,
हाँ यार, चलो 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 चलो।
क्या हुआ यार, उदास लग रहा है ना?
ये सब ऐसा बर्ताव क्यों कर रहे हैं? इन पर किसी ने ब्लैक मैजिक कर दिया है क्या? अचानक सारे एम्प्लॉइज भक्त बन गए। I can't believe this. ऐसे खड़ा क्यों है यहाँ पर? बैठ जा।
बैठ जाओ।
अरे बैठ जा रे।
ओके मैडम, बैठ जाता हूँ, बैठ जाता हूँ।
तुझसे थोड़ी पर्सनल प्रॉब्लम शेयर करनी थी।
पर्सनल?
हाँ?
मुझसे पर्सनल बात करेगी। आखिरकार मेरा भी दिन आ गया, मतलब अच्छे दिन आ गए मेरे। वो अभी आपने कहा कि कुछ पर्सनल बात करनी है ना मेरे से।
ठीक है ठीक है, तुझसे एक बात पूछनी है।
हाँ पूछिए ना मैडम, जो मुझे पता है मैं सब कुछ बताऊंगा।
जो तुझे पता है सिर्फ उतना ही नहीं, जो तुझे नहीं पता है वो भी पता करके मुझे बताना होगा। हम्म हम्म ये बता, सिद्धू की फैमिली कैसी है?
ठीक है ना मैडम, मैं बताऊंगा। अरे आप सिद्धू की फैमिली के बारे में पूछ रही हैं? अब मैं क्या बताऊं, बहुत ही अच्छी फैमिली है उनकी।
<laughs> वैसे सिद्धू की माँ डोसा बहुत अच्छा बनाती है, है ना?
अच्छा बनाती है, उनकी तरह डोसा तो कोई और बना ही नहीं सकता है मैडम।
<laughs>
भैंस की तरह मेरे घर आके ठूंसना ही तो तेरा काम है।
<laughs>
तो फिर कल आते वक्त माँ के हाथों का बना हुआ चार स्पेशल डोसा लेकर आना, ओके? हम्म
डोसा तो क्या मैडम, मैं कुछ भी ला सकता हूं आपके लिए।
<laughs> हम्म अब जा सकता है।
<laughs> ठीक है, जाता हूं मैडम।
ए, अब ये बात सिद्धू को पता नहीं चलनी चाहिए।
हाँ मैडम, हाँ ठीक है मैडम।
<laughs> हम्म
अरे मेरे भाई, कैबिन से निकल के चैम्बर में घुसने का तेरा टाइम आ गया। बॉस ने मुझसे अंदर क्या पूछा तुझको पता है?
क्या पूछा?
तेरी फैमिली की डिटेल्स पूछी। वो पक्का तेरे प्यार में पागल है।
What rubbish is he talking?
अरे मेरे शेर, आखिर लड़की को पटा ही लिया तूने, छुपा रुस्तम।
फैमिली डिटेल्स पूछा है तो उसका मतलब प्यार में गिर गई है क्या?
अब तेरी माँ के हाथ का डोसा लाने को बोला, कहा कि किसी को बताना मत, तू सुनकर खुश होगा इसलिए तुझको मैंने बताया। तूने मुझे मारा क्यों?
Stop this nonsense. फिर से अगर लव और रोमांस कहा तो I am going to kill you.
चुप कर, बड़ा आया इंग्लिश बोलने वाला। तेरी पैदाइश कोई विदेश की नहीं है, बात बात पे इंग्लिश ही बोले जा रहा है, बड़ा आया।
Siddhu, what is this? तुम क्या सोचते हो मेरे बारे में? ऐसे सबके सामने मेरे कैरेक्टर को बुरा बना रहे हो।
हासिनी, क्या बात कर रही हो आप? अब मैंने क्या कर दिया?
क्या कर दिया? मेरी जिंदगी को डिस्टर्ब कर रहे हो। वैसे अगर तुम्हें तुम्हारी फैमिली के बारे में पता लगाना है तो मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते थे ना। ऐसे सबको चेंबर में बुलाकर इंक्वायरी कर रहे हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई?
पहले सोचा कि तुम्हें पूछ लूं, पर अगर तुम्हें पूछती तो पता नहीं तुम कैसे रिएक्ट करते।
तो इसका मतलब तुम किसी को भी डोसा, इडली, चटनी, सांबार लाने को कह रहे हो। ऑफिस में सबको ऐसा लग रहा है कि हमारे बीच कुछ चल रहा है।
किसी की इंसल्ट करने की चीप मेंटालिटी नहीं है मेरी।
वो तो दिख ही रहा है। वैसे भी मेरे घर में खाना ऑर्डर करोगे तो आधे घंटे में टेबल पर आ ही जाएगा। इस तरह ब्रेकफास्ट और लंच के लिए भीख क्यों मांग रहे हो?
ऑर्डर किए हुए खाने में माँ का प्यार नहीं होगा ना?
खाने में भी प्यार होता है क्या? How silly.
होता है, वो आपकी समझ में नहीं आएगा।
इनफ। तुम्हें मेरी तकलीफ को कैसे समझना चाहिए, तुम्हें मेरे कंट्रोल में कैसे रखना चाहिए, मुझे अच्छी तरह से पता है। देखो मैं क्या करती हूँ।
हाँ हासिनी, आज मेरे कैरेक्टर को कैसे बुरा बनाने की सोच रहा है।
अरे पकड़ो इसे। हेलो, हाँ?
मुझे जल्द से जल्द शादी करनी है। लड़की ढूंढो।
लड़की ढूंढो? शादी करेगा क्या? अरे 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 रख दे, जल्दी से फोन रख दे।
अरे क्या हुआ?
वो शादी करने के लिए कह रहा है।
हाँ?
लड़की ढूंढने की बात कर रहा था।
सुनिए, इस बार मैं ऐसा रिश्ता लाया हूँ कि आप सबकी आत्मा प्रसन्न हो जाएगी।
पंडित जी जल्दी दिखाइए ना, वैसे भी हम सब बहुत खुश हैं।
दिखाता हूँ दिखाता हूँ। ये देखिए।
अरे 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 देख तो कितनी सुंदर है बेटा। हाँ कर दो ना।
हाँ? आ, ये देखिए।
अरे हाँ कर दे, देख कितनी खूबसूरत है।
हाँ देखो ना।
मुझे पसंद नहीं आई।
हम्म, तो फिर ये देखिए।
देख ले देख ले, बिल्कुल लक्ष्मी जैसी लड़की है, देखना एक बार।
देखो ना, चाहो तो आप अपने लिए देख लो।
शादी मुझे करनी है क्या? बाकी की फोटोज दिखाइए, चलिए।
जल्दी से रखिए ना यहाँ पे।
ये देखिए, ये देखिए,
वो वाली लड़की
ये अच्छी है ना?
हाँ। भैया मुझे शर्म आ रही है।
ये क्या यार, तूने इस लड़की को शादी के लिए हाँ कैसे बोल दिया? अबे तूने इसकी शक्ल देखी है?
अबे मेरी नजरों से देख यार।
तेरी नजर पे तो पत्थर पड़ गए। तेरे पांव पड़ता हूँ, यहाँ से चलते हैं।
नाम क्या है तुम्हारा? गजलक्ष्मी। हाँ, नाम की तरह ही भारी भारी हो। नाचना या गाना कुछ आता है तुम्हें?
इसमें कोई शक नहीं, मेरी बहन बहुत अच्छा गाती है।
हाँ, कौन सा गाना गाती हो बेटा? सोने से पहले आती हूँ। हाँ? पता था मुझे।
वैसे आपको मेरी बहन तो पसंद आ गई ना?
क्या, क्या बोल रहा है यार ये?
अरे पसंद आई इसलिए तो इतनी दूर आए हैं इसे देखने के लिए।
अरे वो जल्दी से रिंगटोन बंद करो वरना नाचना बंद नहीं करेंगे।
अरे बेटी, ये सब क्या चल रहा है यहाँ पर? ये क्या है बेटा, पूरा परिवार ब्रेक डांस करके धरती को हिला रहा है।
चुप रहिए पापा, जोर से मत बोलिए।
हमारे परिवार की एक छोटी सी कमजोरी है, म्यूजिक सुनते ही हम ऑटोमेटिकली नाचने लगते हैं। गलत मत समझिएगा।
मैयत पे भी नाचते होंगे तब तो। अ, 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 माफ करना, क्या है ना कि हमारे लिए ये सब कुछ नया है ना। आ, घर आओगी तो आदत बदल जाएगी।
लड़की को लड़का पसंद आ गया है और लड़के को लड़की पसंद आ गई है, तो हम सब मुहूर्त की बात कर ले।
एक मिनट रुकिए, मुझे इनसे कुछ पर्सनल बात करनी है। आइए, नहीं पसंद की थी ना।
जाइए बहन बात करना चाहती है।
क्या करेगी?
अबे ओए सिद्धू, तेरा भाई तैयार है, अब देख।
सुनिए, आप जब शर्माती हैं तब बहुत ही खूबसूरत दिखती हैं।
आपको मुझ में क्या पसंद आया?
आ, आपका वेट एक फूल से भी ज्यादा प्यारी लगती हो।
हाँ, मेरे रिश्ते की बात चल रही थी ना, इसलिए मैंने कुछ वजन कम किया था, वरना पहले मैं दस किलो और ज्यादा थी।
आ, अगर आपको पसंद है तो दस क्या बीस किलो भारी हो जाओ। आप जितना भारी होगी उतना मैं खुश हो जाऊंगा।
सच में? तो फिर शादी कब करेंगे?
आ, एक महीने बाद। पहले प्यार फिर शादी।
क्या प्यार? हाय दैया, मुझे शर्म आ रही है।
<laughs> प्यार करोगी तो शर्म पूरी निकल जाएगी।
सच्ची? तो कल से प्यार करना शुरू कर दे। कल लंच पे मिले।
लंच आ, मेरी बॉस नहीं मानेगी।
मैं मानूंगी ना।
तो फिर कल ऑफिस में आओगी क्या?
हाँ।
अब हम चलें?
अरे सिद्धू, कांग्रेट्स यार,
हाय सिद्धू, कांग्रेट्स यार।
कांग्रेट्स यार।
कांग्रेट्स, मुबारक हो।
वैसे जिसने जिंदगी में शादी ना करने की कसम खाई थी, जिस परी ने उसे राजी कर लिया, एक बार उससे मिलना है भाई।
हम्म
जानू, मैं आ गई।
आ, जानू, आ, मेरी एंजल।
जानू
मतलब तुम्हारी होने वाली?
बिल्कुल।
अरे भाई ये तो बहुत बड़ा शौक है यार, तू अपनी स्कूटर से इतना बड़ा ट्रक कैसे खींचेगा यार?
अगर सोचोगे खींच नहीं पाओगे तो सब वजनदार है, लेकिन खींच लूंगा ऐसा सोचो तो सब कुछ लाइट है। Come on darling. Hmm hello madam, have it. लीजिए। कांग्रेचुलेशंस। कांग्रेट्स क्यों बोल रहा हूं यही सोच रही हो ना?
हम्म,
अगर किसी की शादी फिक्स हो जाए तो कांग्रेट्स ही कहते हैं ना।
हाँ, मतलब मेरी शादी? मेरी परमिशन के बिना डिसीजन लेने वाली आप कौन होती हैं? मुझे शादी के नाम से ही नफरत है और तुमने मेरी शादी तय कर दी।
<laughs> लड़की को देखेंगे क्या?
हाँ? फोटो भी लाए हो क्या?
आ, लड़की ही ले आया हूं।
हाँ?
हे गाजी, रिवेंज इतने भारी साइज में प्लान करोगी ये मैंने नहीं सोचा था हासिनी, मैं तो मरा। Sit down. By the way, Gajalakshmi, my fiancée.
सिद्धू, पता नहीं क्यों मुझे लगता है कि ये लड़की तुम्हारे लायक नहीं है।
वो हम दोनों देख लेंगे। मेरा जानू मुझे लंच पे लेके जाने वाला है, उसके लिए पहले परमिशन दे दो बस।
मैडम, अगर आप कुछ गलत नहीं समझोगी तो मैं यूं जाके आधे घंटे में आ जाऊंगा।
ओके, आधे घंटे में आ जाना। हाँ?
देखिए, प्यार के अक्षर लिखने में, फिर उसे पढ़ने में, फिर परीक्षा देने में वक्त तो लगता है ना।
हाँ?
अगर लेट हुआ तो इनसे कुछ कहना नहीं। ये मेरी रिक्वेस्ट नहीं, ऑर्डर है। चलिए ना जानू।
हाँ?
देखा, ये फोर्टी डेज मेरी बॉडी में होकर कोई भी फायदा उठाने पर और कोई भी लिमिट क्रॉस करने पर <laughs> हमारा ये रिश्ता शादी तक पहुंच जाएगा।
हाँ?
उतना ही नहीं, फर्स्ट नाइट भी फोर्टी डेज के बाद, वो भी तुम्हारे साथ ही।
अब भगवान के लिए ऐसा मत करो, आप जो कहेंगी मैं करूंगा।
That's good. आता हूं आधे घंटे में। Bye.
हे हैंडसम, कहाँ से आ रहे हो? पब से या पार्क से? मेरे साथ अफेयर है, इसके बावजूद भी तुम्हारी बॉस ने तुम्हें ऑफिस में रखा, इसका मतलब तुम्हारा लव काफी स्ट्रांग है। तुम्हारा लव कितना भी स्ट्रांग हो, उसे कैसे वीक करना है और तुम्हें कैसे लॉक करना है, साशा को अच्छी तरह पता है। इज्जत से अपनी बॉस को छोड़ दो, वरना।
Stop your bullshit.
Sidhu, तुम्हें जो ऑफर दिया था वो अभी तक खुला पड़ा है। You can call me any time, okay?
हाँ हाँ, हे मीनू, what happened? तुम ऐसे रो क्यों रही हो?
क्या करोगे आप पता करके? जाकर फिर से उन गुंडों के पैर पकड़ोगे, है ना? उस दिन आपने उनका कॉलर पकड़ा होता तो आज ये सब नहीं होता।
बैठ जाओ गाड़ी पे। Just get on the bike and show me.
हम्म अरे बाबा जरा देख, छोकरे ने तो स्टाइल बदल लिया रे।
मेरी सिस्टर को किसने छुआ?
मैंने छुआ बे।
<laughs> अरे उसने नहीं बे, मैंने छुआ है।
मैंने बे
मेरी बहन को छेड़ेगा, फिर से उसे छेड़ेगा तो।
भाई जल्दी आओ, लफड़ा हो गया यहाँ पर।
अरे बहन उसको रोको ना, वो कितनी बुरी तरह से सबको मारा, रोको प्लीज बहन उसको रोको।
अच्छा तो अब मैं बहन हो गई, अब तुम लोग गए।
नहीं नहीं कुछ नहीं करेंगे।
मेरे भाई को जब गुस्सा आता है ना किसी को छोड़ता नहीं है। चलो भागो यहाँ से।
इस बार मेरी बहन को छेड़ेगा तो मार के टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मार डालूंगा। हाँ?
अरे भाग यार भाग।
हाँ?
किसी को मारने से पहले उसका बैकग्राउंड चेक करना चाहिए।
हाँ। कोई भी भाई अपनी बहन को टच करने वाले के बैकग्राउंड के बारे में नहीं सोचता।
ए, लड़की को टच भी करेंगे, मूड हुआ तो चुम्मा भी लेंगे, ज्यादा मन हुआ तो कहीं और ले जाएंगे उसे। हाँ, क्या कर लेगा तू हमारा बोल।
अरे भाई क्या हुआ?
भाई ठीक हो ना भाई?
अरे क्या बोल रहे हो बे?
भाई उसने आपको मारा।
अरे उस तरफ मत बोल, इस कान में आके बोल।
ए भगवान, अरे भाई उसने आपको बहुत बुरी तरह से मारा है।
अरे यार आवाज नहीं सुनाई दे रही क्या भाई को?
उसने मुझे मारा तो तुम खड़े होके तमाशा देख रहे हो क्या बेवकूफ? जाके मारो उसको।
अरे मारो।
जाओ,
चल चल मारते हैं उसको।
जैसे फुटबॉल में मारते हैं ना, बिल्कुल वैसे भी इसको भी मारो।
एक मर्द की बॉडी में रह के दस मर्दों को मारने में जो मजा है, सौ सैंडबैग्स को मारने पर भी नहीं मिलेगा। चल दिखा दे।
और मारो।
अबे मोटो, मेरा जैकेट ला।
हाँ ये लो, ये लो भाई, ये लो, ये लो आपके जैकेट।
हाँ हाँ
हाँ ये लो।
भाई आवाज नहीं आ रही है।
मुझे भी नहीं आ रही यार।
अरे
भाग ले, निकल ले, पुलिस भी आ गई, भाग।
हाँ क्यों रे, कॉलोनी में दादागिरी कर रहा है? चल पुलिस स्टेशन।
हाँ, गलत जगह पे हाथ लगा दिया बे तूने, तू तो गया।
घूर क्या रहा है बे?
क्यों रे, हेड कांस्टेबल को मारेगा तू? बहुत अकड़ है तेरे में, उतारूंगा सारी अकड़ उतारूंगा तेरी।
सर कल ही मैंने दांत निकलवाए थे सर।
तो रुक यार, रुक।
सर, इसमें मेरे भैया की कोई गलती नहीं है। बहुत दिनों से वो लोग मुझे छेड़ रहे थे और गंदे कमेंट्स पास कर रहे थे।
आपने कंप्लेंट्स की पुलिस में, डायरेक्ट जाके गुंडागर्दी शुरू कर दी। तुम्हारा भाई खुद को हीरो समझता है क्या? ऐसे घूर क्या रहा है तू? हाँ? ज्यादा होशियार बना तो एनकाउंटर कर दूंगा तेरा। अरे मैडम नमस्ते, आप क्यों आई? मुझे बोलते थे मैं आ जाता मैडम।
नहीं नहीं, मैं सिद्धू जी के लिए आई हूँ।
सिद्धू जी को
यस, मेरे बहुत करीबी हैं ये।
करीबी मतलब आपके होने वाले हस्बैंड है क्या मैडम?
<laughs> नहीं नहीं, इतने करीब नहीं है। सुनिए, इन्हें बेल पेपर्स दिखाइए।
उसकी क्या जरूरत है मैडम, आप एनके साहब की बेटी हैं, आप फोन करती तो भी मैं उसे छोड़ देता। अरे सर को बाहर निकालो। अरे ये सब छोड़ो यार। मैडम सर ने गुस्से में आकर हमारे कांस्टेबल को थप्पड़ मार दिया, बेचारे को बहुत बुरा लगा। सर से बोलो ना सॉरी बोल दे एक बार।
जो कुछ भी हुआ उसके लिए मैं सॉरी कहती हूँ।
आप क्यों सॉरी बोल रही हैं? मैं कांस्टेबल को मना लूंगा मैडम, रहने दीजिए।
सर।
अरे तुम रुको यार, बड़े लोगों से पंगा लोगे तो नौकरी चली जाएगी। मैडम आप जाइए ना, जाइए ना।
ओके।
Thanks madam.
ए, रो मत मीनू, मैं हूँ ना। ओके चलो बाय।
Thank you.
<laughs> मेरी बहन को बचाने के लिए इतना रिस्क लिया, उसके लिए thank you so much.
Okay, पर फोन पे क्या कहा था मैंने? लॉयर को भेजने के लिए कहा तो डायरेक्ट पुलिस स्टेशन में आ जाओगे? एनके की बेटी पुलिस स्टेशन में आई है, पता चला तो मीडिया क्या लिखेगी जानते हो? Come on.
Sorry madam, मेरी बहन के साथ पता नहीं क्या हुआ, इसी टेंशन में यहाँ आ गया।
ओके, फिर से ऐसा मत करना। चलो मीनू।
माँ जी, ये अभी तक नहीं आई, बहुत देर हो गई है। पहले कभी इतना लेट नहीं आई, कम से कम एक फोन तो करना चाहिए था इसे।
अरे आ रही होगी, किसी फ्रेंड के घर चली गई होगी।
क्या पता। हाँ?
सावित्री, फिक्र मत करो, देखो वो लोग आ गए।
हाँ आ गई क्या?
कहाँ गई थी तुम? तुम्हारी माँ कितनी चिंता कर रही थी।
कहाँ गई थी? कम से कम एक फोन तो करना चाहिए था। अरे तुझे पता है मुझे कितनी फिक्र हो रही थी? हाँ क्या रे? आ, क्या हुआ?
कुछ नहीं माँ।
दिखा ये चोट कैसी?
माँ
हाँ बैठ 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 जा।
माँ
ये घाव कैसे हुआ? हाँ
क्या हुआ बता ना। रुक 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 रुक।
क्या है वहाँ ऐसे बुत की तरह क्या खड़ी है? कुछ तो बता क्या हुआ? दादी, वो मैं जब कॉलेज से आ रही थी तो कुछ।
मीनू तुम अंदर जाओ प्लीज।
तुम्हारे शरीर पे कितना घाव लगा है।
कुछ नहीं हुआ है, छोटा सा घाव है दादी माँ।
दिख, दिखा तो कितना कितना खून बह रहा है। हे भगवान,
माँ तुम ऐसे रो क्यों रही हो? आ,
अरे क्या हुआ, क्या हुआ तेरे साथ बेटा? अरे मुझे बताना क्या हुआ, ये चोट कैसे लगी तुझे?
माँ फिक्र मत करो माँ, कुछ नहीं हुआ है मुझे।
तुम हमेशा झगड़े से दूर रहते थे, फिर आजकल इतना बदल कैसे गए हो?
हाँ,
नमस्ते दादी जी।
कौन हो तुम बेटी? सीधे स्वर्ग से आई हुई महालक्ष्मी जैसी लग रही हो। कहीं और जाना था, गलती से यहाँ आ गई क्या?
दादी जी, सिद्धू है क्या?
सिद्धू कौन है बेटा?
आ,
अरे दादी, लगता है मुझे जैगवार से उतरते हुए देखकर इनका दिमाग खराब हो गया है।
आपका पोता सिद्धू दादी।
आ, हाँ हाँ हाँ, याद आ गया, मेरा ही पोता है, मेरा ही पोता है। आओ अंदर आओ, आ जाओ आ जाओ। हाँ,
लो पानी पियो बेटी, मैं खाने को कुछ लाती हूँ।
Thank you aunty.
हमारे पोते के लिए तुम इतनी दूर आई हो, मतलब कि सिद्धू तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद है।
कितना भी पसंद हो उससे क्या फायदा दादी, उसकी शादी तो फिक्स हो गई है ना।
अरे होने दो फिक्स, तुम हाँ तो बोलो।
हाँ।
<laughs> लड़की बहुत तेज मिली है।
आप यहाँ क्या कर रहे हो?
अरे ऐसे क्या बात कर रहा है, तेरी बॉस तुझे ढूंढते हुए यहाँ आई है, मतलब ये तुझे कितना पसंद करती होगी।
आ, रहने दीजिए ना दादी जी।
ये लो बेटी, डोसा खाओ।
हाँ, डोसा डोसा।
आ,
माँ, कंघी कहाँ पर है?
Right side cupboard.
right side cupboard में।
आ,
हाँ हाँ,
um, हमारे घर पर भी सेम प्लेस।
<laughs> आप यहाँ कैसी हैं आप?
हाय मीनू।
मैं अभी आती हूँ। हाँ, सिद्धू को उसकी माँ के हाथ का डोसा बहुत पसंद है। पता नहीं आजकल क्यों पिज्जा, बर्गर, फ्राइज ये सब खा के खुद को बर्बाद कर रहा है।
आ, उन्हें ऑफिस के लिए लेट हो रहा है, आइए चलते हैं।
अरे
अरे अरे अरे,
अरे
अरे रुको, अरे
अच्छे से खाने
लेट हो रहा है ना, चलो
अरे इसे
दो उसे।
चलते हैं, बाहर जाके खा लेंगे।
खाने तो दे। सिद्धू
बाय दादी जी।
अरे इसका क्या करे समझ नहीं आता।
क्या कर रहा है?
क्या कहा? तुम मुझे पसंद हो? तुम्हारे लिए हमेशा मेरी एक ही फीलिंग है, I hate you.
But I love you.
How dare you? मेरी परमिशन के बिना मेरे ही घर पे आते हो, यह ठीक नहीं है।
हाँ, देखा जाए तो ये मेरा घर है।
Okay fine, go to hell.
A ए, मेरी बात तो सुनो।
यू
क्या? प्लीज। आप रोज रोज इतनी मेहनत क्यों करती है मैडम? मुझे सिखा देंगी तो मैं साइन खुद ही कर लूंगा।
ओवर एक्टिंग बंद करो, वरना ये पेन तुम्हारे अंदर घुसा दूंगी।
अगर ऐसा करना होगा तो तुम्हें खुद के अंदर ही घुसना पड़ेगा।
आह, बस उसी एक एडवांटेज से तुम बच गए हो।
गुरुजी बहुत अच्छा गिफ्ट दिया है आपने। आप मुझे पसंद नहीं करती फिर भी सुबह उठते ही आपको मेरा चेहरा देखना पड़ता है। मुझे फ्रेश करवाना पड़ता है, ब्रेकफास्ट करवाना पड़ता है, ऑफिस में मेरा सारा काम।
रुको रुको, और कितने दिन चलेगा ये सब नाटक?
हासिनी, ये चेक,
हम्म
इसको चौबीस घंटे तुम्हारे चैम्बर में क्या काम रहता है?
अब तुम्हें क्या काम है? बात क्या है? क्या चाहिए?
इस चेक पे साइन चाहिए।
फाइव लैक्स? हाँ
हाँ, फाइव लैक्स
थोड़ा इंतजार करो, बाद में साइन करके भिजवा देती हूँ।
मुझे अभी चाहिए।
उन्होंने कहा ना बाद में भिजवा देंगे।
ओए, तू मुंह बंद कर, तुम साइन करो।
अब अभी पॉसिबल नहीं है, I am busy now.
हो हो, बहुत बिजी हो हाँ? इसके साथ टाइम पास में बिजी हो ना?
Shut up and get out इससे।
मुझे, अरे ये दो कौड़ी का आदमी मुझे गेट आउट बोल रहा है और तुम खामोश हो।
अब
नहीं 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 नहीं, तुझसे नहीं, हम दोनों को जिसने पैदा किया उससे बात करूंगा मैं। सिर्फ पांच लाख नहीं, जायदाद में अपने हिस्से की मांग करूंगा मैं। ओके, तुझे देखता हूं मैं।
ये सब क्या है? आपने उसे गेट आउट क्यों कह दिया? ओह गॉड, अब घर जाकर तुम्हारे पिताजी से पता नहीं कितना झगड़ा करेगा।
डैडी, मैंने कुछ बनाया है, ये देखिए गुलाब जामुन।
हे, बाहर में गया तेरा गुलाब जामुन।
ये क्या कर रहे हो तुम?
दादाजी,
बच्ची पर गुस्सा कर रहे हो? चख लेते तो क्या हो जाता?
हाँ, हाथ फैला के भीख मांग लूं? पहले ही तुम्हारी बेटी के सामने भीख मांग रहा हूं, अब अपनी बेटी से भी भीख मांगू? छोटे से चेक पर साइन करने के लिए सौ बार उसके चैम्बर में चक्कर काटने पड़ते हैं मुझे। मुझे नहीं चाहिए, मुझे मेरा हिस्सा दे दो, मैं यहां से चला जाऊंगा।
इनसे पूछो, जब तक हम बाहर नहीं जाएंगे ना हमारी अहमियत पता नहीं चलेगी।
ऐसी बातें मत कीजिए, साहब का आपके अलावा भला कौन है?
हेलो, मेरे अलावा उनका हर कोई है, तू चुप रह।
तुम्हें चेक ही चाहिए ना, अभी देती हूँ।
तेरी दया की भीख मुझे नहीं चाहिए, जायदाद में हिस्सा चाहिए।
देखो, पेरेंट्स के जिंदा रहते बच्चे जब जायदाद में हिस्सा मांगते हैं तब उन्हें कितना बुरा लगता होगा, कभी सोचा है तुमने?
उस लफंगे के साथ घूमते समय घर की इज्जत याद नहीं आती है तुम्हें?
बस बहुत हुआ, मैंने तुम लोगों को लाड़ प्यार से पाल कर गलती की। मेरे जिंदा रहते जायदाद नहीं बटेगा।
तो फिर मर जाओ।
हाँ?
अपने पिताजी के बारे में कोई ऐसी अनाप शनाप बातें कहता है क्या? शर्म नहीं आती तुम्हें?
शर्म की बात तुम तो मत ही करो, अच्छा नहीं लगता तुम्हारे मुंह से। छी, इस घर में आना ही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। सबके सब मर जाओ कहीं जाकर।
सुनिए, तू आजा चल।
भाभी
मेरी बात तो सुनिए, रुकिए, हम भी आ रहे हैं।
बात तो सुनिए। डैडी, डैडी, डैडी दरवाजा खोलिए, डैडी दरवाजा खोलिए, daddy, daddy open the door, daddy please. Daddy क्या कर रहे हैं आप?
छोड़ दो मुझे।
आप ये क्या कर रहे हैं? आपको समझ में आ रहा है?
अच्छी तरह से आ रहा है। अगर मेरे मरने से तुम दोनों खुश रह सकते हो तो ठीक है। Let me die बेटी, let me die.
मौत से किसी भी समस्या का हल नहीं निकलता डैडी, एक नई समस्या क्रिएट हो जाती है।
यहाँ पे समस्या मेरी जिंदगी ही है, जिसके खत्म होने पर ही समस्या का समाधान होगा।
देखिए डैडी, सोच के लिए गए डिसीजन शायद कभी कभी गलत हो जाए, पर जल्दबाजी में लिए गए डिसीजन हमेशा गलत होते हैं। भैया को बदलने की जिम्मेदारी मेरी है, मुझ पर भरोसा कीजिए। उठिए डैडी प्लीज।
आइए साहब।
घूर क्या रहा है? खाएगा तू?
अच्छी ए, अरे उस अमरूद को खाने से पहले कम से कम एक बार धो तो लिया होता भाई। कितना गंदा आदमी है यार तू।
अबे स्वच्छता अभियान, ये लोग धोते हैं ना, हमें क्या करना है यार।
चाचा जरा एक बात बताओ, ये सब धो कर रखते हैं क्या?
ये क्या कह रहे हो बेटा, हमें पता नहीं कहाँ कहाँ घूमना पड़ता है।
हाँ।
ऐसे रोज धोएंगे तो कैसे काम चलेगा?
हाँ।
खाने से पहले तुम लोगों को ही धो लेना चाहिए।
हाँ? मतलब धोया नहीं तुमने?
सुन लिया बे?
हाँ सुन लिया।
तो अब तक गया क्यों नहीं?
ऑलरेडी ऑन the way हूँ यार।
हाँ?
साठ रुपए किलो।
साठ रुपए?
हाँ साठ रुपए किलो। हाँ ले लो, ताजा है।
कितना?
बीस रुपए का एक है।
नहीं चाहिए।
हाँ बीस का एक, एक किलो साठ के। हाँ ले लो।
अबे धोए बिना खाता ही क्यों है तू? बेवजह में बीमारी मोल लेता है। लेकिन तू तो मेरी बात मानेगा नहीं।
आइए सर आइए।
क्या हुआ राव जी?
सब आपकी राह देख रहे हैं सर।
कांग्रेचुलेशंस।
क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ? एक मिनट एक मिनट एक मिनट। ये ये, ये सब क्या?
कांग्रेट सर, आप हमारी कंपनी के नए सी ई ओ पॉइंट हुए हैं।
मैं और सी ई ओ?
जी हाँ सर।
किसने कहा?
हासिनी जी ने कहा, वो अंदर ही है।
हासिनी ने?
हाँ।
इम्पॉसिबल। जरा हटिए।
भैया क्या हुआ भैया, यहाँ खड़े खड़े क्या देख रहे हैं?
भैया?
हाँ भैया आइए ना,
आ,
<laughs> बैठिए बैठिए ना भैया, आज से इस कंपनी के हेड आप ही हैं।
नहीं हासनी, मैं यहाँ आ, ए, ए, एक मिनट, तुमने मुझे भैया बुलाया?
हाँ भैया।
अब इस जन्म में तुम भैया कहोगी सोचा भी नहीं था।
सॉरी भैया, मेरे एटीट्यूड की वजह से आप बहुत परेशान हुए हैं ना।
नहीं हासनी, मैंने ही अपनी गलत आदतों से तुम सबको दुख पहुंचाया है।
आप अगर बदलेंगे तो सबसे पहले खुश होने वाले इंसान डैडी होंगे।
हाँ, पापा को एक पिता की तरह इज्जत जिंदगी में कभी नहीं दी मैंने।
इतने साल तक आपने जो उन्हें इज्जत दी है, सी ई ओ के तौर पर इस कंपनी को भी देंगे ना भैया?
जरूर हासनी, मुझे लगता था कि तुम मुझसे नफरत करती हो, लेकिन इतना प्यार करती हो मुझे आज पता चला।
मैं इतने दिनों से आपसे नफरत करती थी, उसकी वजह आपकी आदतें थीं। आप बिल्कुल नहीं भैया।
इस कंपनी का सी ई ओ बनने लायक मैं नहीं हूं, तुम ही ठीक हो।
लगता है सिस्टर सेंटिमेंट्स ने बहुत ही अच्छा काम किया है। उतना ही नहीं, कोई भी भाई अगर बहन ने प्यार से मांगा तो जान भी दे देगा।
आ, चलता हूं मैं।
Thank you भैया।
इसके अंदर बदलाव देख रहा हूं तो हमारे एनके जी के अच्छे दिन आ गए लगता है। हाँ, शुक्र है भगवान का।
<laughs> हे भगवान, मैं एक महीने के बाद अपनी कार निकाल रहा हूँ। टायर को कुछ ना हो, छत को कुछ ना हो, बचा लेना भगवान। आ? आ? आ?
जा बे।
एक ये है, कभी टाइम पर नहीं आती। अरे आओ ना, क्या कर रही हो अंदर?
माँ जी,
माँ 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 माँ
सावित्री, अरे ये ऐसे कैसे गिर गई? हे भगवान, अरे क्या हुआ इसे? देख जरा जल्दी।
माँ
हाँ, हॉस्पिटल लेके जा इसको बेटा, चल जल्दी कर, उठा इसे।
माँ नहीं, हाँ दादी, हाँ हाँ हाँ,
ऐसे कुछ नहीं होना चाहिए सिद्धू, इसका ध्यान रखना।
माँ माँ
सिद्धू, सिद्धू, अरे मेरी कार, अरे पकड़ो उसे सिद्धू।
अरे अरे हमारी कार, अरे हमारी कार लेकर कहाँ जा रहे हैं?
अरे तुझे ड्राइविंग नहीं आती, अरे रुक जा, अरे सुन, अरे रुक जा।
अरे सिद्धू,
माँ माँ, कुछ नहीं होगा, मैं हॉस्पिटल ले जा रहा हूं तुम्हें।
हेलो। हाँ हाँ सिद्धू।
माँ को हॉस्पिटल ले जा रहा हूँ सिद्धू, हार्ट अटैक।
अगर इसे कुछ हो गया तो हम सब अनाथ हो जाएंगे।
Nothing to worry, correct time पे उन्हें लेकर आए। अगर पाँच मिनट भी लेट हो जाता तो उनके बचने के चांसेस नहीं होते। आप बहुत लकी हो। Okay, take care of her.
शुक्रिया। वो तो वक्त पर सिद्धू घर पर था इसलिए मेरी बहू बच गई।
हाँ?
उसे तो ड्राइविंग भी नहीं आती, कैसे कार चलाकर यहाँ लेकर आया भगवान ही जाने।
हासिनी,
सिद्धू,
हासिनी, मैं तुम्हें किस तरह thanks कहूँ समझ नहीं आ रहा मुझे, क्योंकि मेरी माँ मेरी जिंदगी है। अगर उन्हें कुछ हो जाता तो तो मेरी भी मेरी भी जान चली जाती। Thanks Hasini. पता है तुमने सिर्फ मेरी मेरी माँ की जिंदगी नहीं बचाई, मेरी जिंदगी भी बचाई है।
क्या बच्चों की तरह बोल रहे हो? तुम्हें मुझे thanks बोलने की जरूरत नहीं है सिद्धू। माँ तो सबके लिए माँ ही होती है। मैंने तुम्हारी माँ को बचाया ऐसा मुझे नहीं लग रहा है, अपनी माँ को बचाया है ऐसा लग रहा है। वो भावना को thanks कहकर प्लीज मत मिटाओ, ये मेरा फर्ज है। It's okay, it's okay Sidhu.
अरे बाप रे, अरे बाप रे, मेरी कार, मेरी कार, अरे अब ऐसे तू मेरी कार की तो वाट लगा दी तूने। अरे क्या किया मेरी कार के साथ तूने? हे भगवान, तेरी ये हालत मैं नहीं देख पाऊंगा। आ, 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 तूने बर्बाद कर दिया मुझे सिद्धू, मेरी कीमती कार का पोस्टमार्टम कर दिया तूने। अरे बाप रे, अरे ये क्या कर दिया सिद्धू।
ए, चलो अंदर चलो ना। हाँ?
Hey my cuties, oh my God, oh I missed you so much. Come <laughs> come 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 come. Oh, I really missed you both. <laughs>
ए, चलो।
Bye my cuties.
हम्म, अरे ठीक से पकड़ो बेटा। आ, आ,
पिताजी दवाई ले लीजिए।
Thank you बेटी।
आ, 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 डैडी, कल सुबह ठीक नौ बजे मैंने आपके हेल्थ चेकअप के लिए डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लिया है।
मैं वहां जरूर जाऊंगा। Okay
okay,
मुझे दो,
ये लीजिए। <laughs> दादाजी नहीं पकड़ पाया ना।
दादाजी से तो छूट गई।
<laughs> ये लो। सिद्धू, कम कम कम, क्या चल रहा है man?
आओ ना, देख क्या रहे हो?
Good sir, thank you.
good. हाँ पापा, सिद्धू,
सिद्धू, अरे रे रे, गॉड ब्लेस you.
हाँ ठीक है भैया।
हासनी जाकर कॉफी लाओ।
आओ बैठो बेटा।
आपकी तबीयत कैसी है?
मुझे क्या होगा, एकदम मस्त हूं। अपने परिवार के होते हुए मुझे क्या होगा। I am very happy.
आपको ऐसा देखने पर मुझे बड़ी खुशी हो रही है।
<laughs> Thank you.
Sidhu जरा सुनो, तुमसे अकेले में कुछ बात करनी है, जरा ऊपर आओ।
हम्म, ओके।
डैडी हम अभी आते हैं।
हाँ ठीक है बेटा।
हाँ।
Any problem?
आ, वो शाशा ने जो वीडियो निकाला था उसे हासनी को मैंने ही दिखाया था, वो किस तुमने नहीं दिया था। तुम्हारी कोई गलती नहीं थी, किसी भी तरह तुम दोनों को अलग करना चाहता था इसलिए ऐसा किया। I am extremely sorry. अभी जाकर मैं हासनी को सब कुछ बता देता हूँ। ओके?
हाँ रुकिए, अगर आपने उसे ये बात बता दी तो उसके लिए मैं अच्छा बन जाऊंगा, पर आप उसकी नज़रों में बुरे बन जाओगे, वो मुझे पसंद नहीं होगा, इसलिए यह बात आप किसी को भी मत बताना। ओके?
मैंने हमेशा तुम्हें गलत समझा सिद्धू, बेवजह में ऑफिस में मैंने तुम्हारे ऊपर हाथ उठाया था, मुझे माफ़ कर देना।
It's okay, ये बात अब यहीं पर भूल जाते हैं। मैं मेरे मन में कुछ भी नहीं रखूंगा और आप भी मत रखना। Okay? But I have to go.
Okay.
आ, क्या हुआ? यहां पर क्यों रोक दिया?
हे हैंडसम, क्या बात है, स्टाइल काफी बदल दिया है अपना। मेरे लिए एक बात कहूं तुमसे, तुम्हें किस करने से पहले मुझे हमेशा तुम पर गुस्सा आता था, लेकिन जब से किस किया है ना, वो गुस्सा प्यार में बदल चुका है। अब भी नहीं समझे? लगता है एक और किस करना ही पड़ेगा। <laughs>
और एक बार अगर सिद्धू के पास आई तो I am going to kill you, mind it.
You धर्मा की बेटी को मारा तुमने, तुम्हारी लाइफ में रिस्क बढ़ गया है, तैयार रहना फेस करने के लिए।
सिद्धू, मेरी बॉडी में रहकर तुमने मेरी फैमिली को बदलने का सोचा। तुम्हारे सच्चे प्यार को मैं अब जाकर समझी हूँ।
Hello,
Hasini, तुम ऐसे अचानक क्यों चली गई?
uh, वो वो
ठीक है, कल चालीसवां दिन है, पता है ना तुम्हें?
uh, अच्छा,
ये क्या, चालीसवां दिन है सुनकर तुम बहुत खुश हो जाओगी, मुझे ऐसा लगा था, पर क्या हो गया तुम्हें? कल ही सबसे पहले हम जाकर गुरुजी से मिलेंगे, okay?
Okay. Sidhu, I am extremely sorry Sidhu, मैंने तुम्हें साशा की बात को लेकर अपने दिल में बहुत ही गलत बातें सोच ली।
हाँ, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है ना हासिनी।
<laughs> Thanks Sidhu, मुझे समझने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
हाँ?
You know, जो मेरे मन में है वो अभी मुझे बताने का मन कर रहा है।
हाँ?
<laughs>
तुम्हें पता है, मैं भी वही बात के लिए इंतजार कर रही थी। मेरी तरह रात भर प्रैक्टिस करके कहूँगा ऐसा मत कहना।
Sidhu,
हाँ? हाँ?
I I
हाँ?
oh, oh.
कौन है बे जिसने हमें किडनैप किया?
हम कहाँ पर हैं और ये सब क्या हो रहा है?
जगह का पता नहीं है, पर प्लान करके किडनैप करने वाली जरूर वो धर्मा की बेटी साशा ही होगी।
यस, करेक्ट गेस किया तुमने। तुम्हें किडनैप मैंने ही करवाया है।
मैंने बोला था ना।
हाँ, ये क्या, हमें किडनैप करने वाली तुम नहीं हो?
हाँ, पहले मैं तुम्हें किडनैप करने वाली थी, पर मुझे ही किसी ने किडनैप कर लिया। कौन हो तुम लोग?
आज मेरी शादी है। आज मेरी शादी है, मैं दुल्हन बनूंगी। आज मेरी शादी है, मैं दुल्हन बनूंगी।
तुम हो?
हाँ मैं हूँ जानू, तुम्हारी गजनी। मुझसे शादी करोगे ना?
क्या शादी? No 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 no.
क्यों, क्या हुआ? शौक लगा क्या? मुझे सब पता था। तुम इससे प्यार करती हो है ना? रोमांस करना चाहती हो। मेरे जानू को मुझसे छीनने की कोशिश कर रही थी, इसीलिए तुम्हारी आंखों के सामने मैं इनसे शादी करूंगी। तुम देखती रहना।
जुग जुग जियो, क्या बात कही है।
प्लीज गाजी, क्या हुआ वो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा। पहले हमें यहाँ से एक जगह पर जाना होगा। प्लीज इसे खोलो।
मुझे मंगलसूत्र पहनाओगे?
पहनाऊंगा। कर भी क्या सकता हूँ।
चलो भाइयों, अपने जीजा को तैयार करो।
बहन।
मैं मैनेज करूंगा ना।
अरे बहन की शादी है, तुम लोग इतने शांत हो। चलो मिलके जोर से शोर मचाओ। हाँ,
कहाँ पे है तुम्हारा गुरुजी?
ओह, वाह वाह, उस तरफ। चलो चलो चलो। हाँ, हाँ। ये ये क्या हो गया? गुरुजी इस तरह लेटे हुए क्यों हैं?
हमारे गुरुजी अब नहीं रहे, आज सुबह ही वो परलोक सिधार गए।
जिंदगी में फिर से आपसे मिलने की जरूरत ना पड़े, ऐसा मुझे फिर से आप श्राप दे दीजिए गुरुजी, प्लीज।
ठीक है बेटा, तथास्तु।
अगर आप जो कह रहे हैं वो सच है तो फिर हमारी समस्या का हल कौन निकालेगा? अरे गुरुजी।
रुको बेटी, रुक जाओ। हमारे गुरुजी ने सबका कल्याण ही किया है। तुम्हारी समस्या का भी हल गुरुजी ने निकाला ही होगा। तुम्हें बस सही समय की प्रतीक्षा करनी चाहिए। महादेव।
हासिनी, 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 मेरी बात तो सुनो प्लीज।
सब तुम्हारे कारण ही हुआ है। अब जिंदगी भर तुम्हारी बॉडी में मैं और मेरी बॉडी में तुम हो। छी छी, मुझे मुझसे ही नफरत हो रही है।
आप फिक्र मत कीजिए, जरूर हमें कोई ना कोई रास्ता मिल जाएगा।
सारे रास्ते बंद होने के बाद और एक रास्ता खुलेगा, इसकी हम उम्मीद कैसे करें?
बात वो नहीं है हासिनी, मेरी बात तो सुनो। तुमसे मैं बहुत प्यार करता हूँ। हमारे सोल्स अगर नहीं बदले तो क्या हुआ, हम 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 शादी कर लेंगे ना।
ये नहीं हो सकता।
सब खत्म हो गया, अब कैसी शादी?
पर पर मैंने ये सब जानबूझकर नहीं किया, ये सब अनजाने में हो गया है। और अब गुरुजी का इस तरह से। पर एक बात बिल्कुल सच है कि मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ हासिनी।
तुमने जानबूझ के किया हो या नहीं किया हो, जो होना था वो तो हो ही गया। अब कोई भी कुछ नहीं कर सकता। तुम्हारी गलतियों के कारण मुझे सजा मिल रही है। I hate you.
Hasini, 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 please please Hasini, I love you. Guruji. नमस्ते दादी जी।
हाँ हाँ, खुश रहो खुश रहो।
सिद्धू कहाँ है?
ऊपर है।
Thank you.
हाँ, हम्म, यही हमारे लड़के को ठीक राह पे रख सकती है।
हम्म भक्त, तुम्हारा श्राप हट गया है, तुम्हारी बॉडी तुम्हें वापस मिल गई है। अब जाकर अपनी डार्लिंग के साथ डुएट गाना गाओ। उठो भक्त, उठो।
कितना अच्छा सपना था, सच हुआ होता तो कितना अच्छा होता।
जो किया वो काफी है, अब ओवर रिएक्ट मत करो। जल्दी से रेडी हो जाओ ना, जाओ।
ए, ए, मेरी बॉडी मुझे वापस मिल गई। ए, मेरी बॉडी मुझे वापस मिल गई।
सब तुम्हारा वेट कर रहे हैं।
ए, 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 ये कैसे हो गया?
गो, जाओ ना, जल्दी से रेडी हो जाओ, जाओ।
हाँ लेकिन कैसे? ओके, मेरी बॉडी मुझे वापस मिल गई।
और बाकी सारी चीजें हाँ, व्यवस्थित।
हाँ ठीक है, सब सही है,
आओ ना।
हाँ, लेकिन क्या
पूजा से पहले कोई खाता है क्या? रख यहाँ पे।
हाँ हाँ,
आओ सिद्धू।
नमस्ते।
जोड़ी अच्छी लग रही है ना?
अरे सिद्धू, तुम बहुत खुश नसीब हो।
देखा जाए तो तुम्हारी लड़की ही खुश नसीब है, हमारे लड़के का नसीब तो बहुत अच्छा है।
अच्छा।
चलिए मुहूर्त का समय हो गया है, अब थाली एक दूसरे को दे दीजिए। मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनोहरि। ओम अनुपूर्व अनुपूर्व इंद्रपूर्व पेणुरिद्धि सिद्धि श्री गणेश पूर्व त्रिपूर्व त्रिपूर्व भवानी
अरे अरे कहाँ जा रहे हो?
क्या हुआ?
एक नंबर का गधा है, कल तक शादी से नफरत करता था, अब उसका पल्लू नहीं छोड़ रहा।
सिद्धू क्या हुआ है?
ये सब कैसे हुआ? अब मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है। हमारी आत्मा कैसे बदल गई?
I don't know Sidhu, कल रात को मैं बहुत देर तक रोई।
हाँ?
भले ही मुझे कितना भी एडजस्ट करना पड़े, पर लाइफ लॉन्ग तुम्हारे साथ ही रहना चाहती हूँ सिद्धू। आखिर में सच्चा प्यार क्या होता है, फैमिली की अहमियत क्या होती है, इन चालीस दिनों में तुम्हारी बॉडी में रहकर ही मैंने समझा है। और फाइनली सुबह उठते ही मेरी बॉडी में मैं थी।
गुरुजी, I love you.
जिस दिन इन दोनों ने एक दूसरे के मन को अच्छी तरह समझकर मर्द और औरत का भेदभाव किए बिना जिंदगी भर मिलकर रहने के लिए सोचेंगे, उसी दिन इनका श्राप अपने आप ही हट जाएगा। सर्वे जनाः सुखिनो भवन्तु। शुभम कल्याणम अस्तु।
अरे अरे टाइम पे आ गया।
क्या हो रहा है?
ये भूत मुझे दन दना दन दन दना दन मार रहे हैं, इनको संभालो।
अबे गलत है ये, औरत भूत नहीं होती है, देवी होती है। हमें जन्म देने के लिए वो बहुत दर्द सहती है, हमें प्यार देने के लिए हमारी गलतियों को सहती है। अगर पापा ना हो तो माँ उनकी कमी पूरी करती है, पर जहां माँ नहीं होती वहां पापा कुछ नहीं कर सकते। एक औरत की तरह मर्द कभी प्यार नहीं कर सकता। वो अगर इस धरती पर पैदा ना होती तो प्यार का मतलब समझ में नहीं आता। कोई भी मर्द प्यार करना एक औरत की गोद में ही सीखता है। हम किसी के साथ भी खुशी से हंस सकते हैं, पर दिल खोल के रो सकते हैं उन्हीं की गोद में, और किसी के भी नहीं। तुझे औरत के बारे में पता ही क्या है बे? जब तक औरत बन के पैदा ना हो, कोई भी मर्द एक औरत को पूरी तरह से समझ ही नहीं सकता। वो हमसे प्यार नहीं करती, इसलिए हम उस पर एसिड फेंक रहे हैं। दहेज के लिए उसे बहुत सता रहे हैं, अत्याचार करके उन्हें हम मार रहे हैं, फिर भी हम पर भरोसा करके हमारे साथ ही जीकर वो हमें जीना सिखाती है। हम किसी तरह उनका कर्ज नहीं चुका सकते, कम से कम उसे रिस्पेक्ट तो दे ही सकते हैं। औरत को रिस्पेक्ट देने का मतलब हमें जन्म देने वाली मां को रिस्पेक्ट देना होता है। सो my dear friends, आप एक बात याद रखिए, औरत को नफरत से जीतने वाला नहीं, प्यार से जीतने वाला ही असली मर्द होता है। So always give respect to women.